Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं आपकी फ्रेंड वर्षा। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम B.Ed Entrance Exam के Commerce के practice set के बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन वीडियो को स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। चलिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
व्यापारी का व्यापार प्रारंभ और समापन किसके द्वारा होता है? इंग्लिश में क्वेश्चन है the commencement and termination of a merchant trade is, यानी कि कभी सोल ट्रेड मर्चेंट ट्रेड का कमेंसमेंट होता है, यानी उसको प्रारंभ करते हैं और जब उसको हम टर्मिनेट करते हैं तो वो किसके द्वारा होगा? व्यापारी द्वारा यानी कि ट्रेडर द्वारा, बाय नो रेजोल्यूशन यानी बिना अधिनियम द्वारा, बाय गवर्नमेंट यानी सरकार द्वारा, या बाय लॉ। तो बताइए फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर? इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, व्यापारी द्वारा। एकांकी व्यापारी जब भी अपने व्यापार को स्टैब्लिश करेगा या फिर उस अपने बिजनेस को बंद करेगा, जिसको हम बोलते हैं बाइंड अप या फिर टर्मिनेट करेगा, तो फ्रेंड्स ये उसकी खुद की मर्जी होगी, उसे किसी से भी परमिशन लेने की जरूरत नहीं होगी, चाहे गवर्नमेंट हो चाहे कोई लॉ हो, क्योंकि वो उसका खुद का बिजनेस है, कोई पर्सन उसके अंदर इन्वॉल्व नहीं है, उसके सारे रिस्क उसके सारे प्रॉफिट उसके ही हैं, तो सारे डिसीजंस भी वो खुद लेगा। उसका जब मन करेगा जहाँ मन करेगा वो वहां पर उसको स्टैब्लिश कर सकता है, और उसको अगर मन करेगा कि वो इसको क्लोज कर दे अपने बिजनेस को, वो आगे कंटिन्यू नहीं कर पाएगा, तो वो कभी भी उसको क्लोज कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एकांकी व्यापारी समस्त संपत्तियों का स्वामी होता है और सारा जोखिम उठाता है, यह कथन किसका है? यानी कि single trader is the owner of all assets and tackle all risk, this statement is given by. Options हैं L H Heine, Charles S Tippett, C option है C W Gerstenberg, D option है नन ऑफ द अबव। तो बताइए फ्रेंड्स ये किसने कहा था? तो ये जो स्टेटमेंट दिया गया था ये दिया गया था सी डब्ल्यू गेस्टनबर्ग के द्वारा। फ्रेंड्स इस तरह के स्टेटमेंट्स के भी क्वेश्चंस आपके में पूछे जा सकते हैं, तो कुछ इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट्स हैं तो आपको उसका रिवीजन जरूर करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एकांकी व्यापार का पंजीयन होता है। पंजीयन का मतलब फ्रेंड्स यहाँ रजिस्ट्रेशन से है, तो एकांकी व्यापार यानी सोल ट्रेड का रजिस्ट्रेशन किस तरह से होगा? अनिवार्य यानी जिसको मैंडेटरी बोलते हैं, सरकार द्वारा यानी गवर्नमेंट द्वारा, आवश्यक नेसेसरी, आवश्यक नहीं यानी नॉट नेसेसरी। तो बताइए फ्रेंड्स क्या होगा? फ्रेंड्स का राइट आंसर है डी, सरकार जो सोल ट्रेड जो होते हैं उनका रजिस्ट्रेशन कराना आवश्यक नहीं होता है, क्योंकि वो खुद उसकी सारे चीज़ों को वेयर करेगा, चाहे प्रॉफिट हो चाहे लॉस हो, वो उसको खुद वेयर करने हैं, तो उसको पंजीयन कराने की जरूरत नहीं होती है। वो उसका खुद का बिजनेस है, कोई पर्सन उसके अंदर इन्वॉल्व नहीं है, इसलिए उसे किसी तरह की लीगल फॉर्मेलिटीज की भी जरूरत नहीं होती है।
नेक्स्ट है, साझेदारी फर्म को चला सकता है, यानी कि partnership firm run by A सभी साझेदार यानी ऑल पार्टनर्स, वन और ऑल पार्टनर्स, सी ऑप्शन है एनी वन, डी ऑप्शन है नन ऑफ दीज. तो बताइए फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। इसका जो राइट आंसर है फ्रेंड्स वो है ऑप्शन बी, साझेदारी फर्म को कोई एक पार्टनर चला सकता है या सभी पार्टनर चला सकते हैं। ये उनकी म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग पर डिपेंड करता है कि उन लोगों ने अपने बीच में किस तरह का कॉन्ट्रैक्ट बनाया है, किस तरह की कंडीशंस लगाई हैं। तो कोई एक पर्सन या तो उस बिजनेस को चला सकता है या फिर जितने भी पार्टनर्स हैं वो सारे उस बिजनेस को चला सकते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, साझेदारी फर्म का पंजीयन कराना होता है, यानी कि पार्टनरशिप फर्म को रजिस्टर कराना क्या है? आवश्यक, मैंडेटरी, स्टैट्यूटरी या फिर इलीगल। फ्रेंड्स यहाँ पे आप कंफ्यूज मत होइएगा, नेसेसरी और मैंडेटरी में बहुत डिफरेंस है। नेसेसरी का मतलब होता है कि आवश्यक है, यानी कि आपको जो भी बेनिफिट मिलेंगे तो इस पर्पज से आपको आवश्यक होता है कि आप करा लो। लेकिन मैंडेटरी में यह है कि आपको हंड्रेड परसेंट गवर्नमेंट की ये प्रोविज़न है कि आपको कराना ही है, अगर आप नहीं कराओगे तो आपका बिजनेस स्टार्ट नहीं होगा। तो मैंडेटरी और नेसेसरी में बहुत डिफरेंस है। तो फ्रेंड्स ठीक से आंसर दीजिएगा, इसलिए मैंने इस दो ऑप्शंस को यहाँ पे इंक्लूड किया है जिससे कि आप कंफ्यूज ना हो। तो बताइए इसका क्या आंसर होगा। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, आवश्यक। फ्रेंड्स इसका पंजीयन कराना आवश्यक होता है लेकिन मैंडेटरी नहीं होता है। डिपेंड करता है कि वो कराता है या नहीं। अगर वो कराएगा तो कुछ बेनिफिट्स मिलते हैं गवर्नमेंट की तरफ से, लॉ की तरफ से, तो वो उसको लेने के लिए लायबल होगा। अगर वो उसको नहीं मिलेंगे, अगर वो नहीं कराता है तो वो किसी बेनिफिट के लिए क्लेम नहीं कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साझेदारी द्वारा अपने हित का हस्तांतरण किया जा सकता है, यानी कि a partner transfer their rights. एक पार्टनर अपने राइट्स को ट्रांसफर कर सकता है अपनी मर्जी से, सभी साझेदारों की स्वीकृति से, बहुमत से या सरकार की आज्ञा से। तो बताइए फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, सभी साझेदारों की स्वीकृति से। वो अभी अपनी मर्जी से कभी नहीं करा सकता, ना ही बहुमत से करा सकता कि ये सोचें कि मेजोरिटी मिल गई है और वो ट्रांसफर कर देगा, नहीं। अगर बिजनेस के अंदर, पार्टनरशिप बिजनेस के अंदर कोई एक पर्सन भी नहीं एग्री होता तो वहाँ पे वो अपने ट्रांसफर नहीं कर सकता। ईच एंड एवरी पर्सन को वहाँ पे अपनी देनी पड़ेगी कंसेंट कि हाँ वो एग्री हैं, तब वो ट्रांसफ़र कर सकता है। और इसमें कोर्ट की परमिशन की ज़रूरत तो होती नहीं है, सिर्फ इसमें आपको जो भी आपके पार्टनर्स हैं उनसे आपकी परमिशन की ज़रूरत होती है। अगर सभी लोग एग्री हो जाते हैं तो अपने ट्रांसफ़र को कोई भी पार्टनर ट्रांसफ़र कर सकता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त कंपनी में संचालकों को संयुक्त रूप से कहते हैं, यानी कि in the joint company the operators are jointly called committee, board, management या जॉइंट कंपनी। तो बताइए फ्रेंड्स इसका क्या राइट आंसर है? राइट आंसर है इसका ऑप्शन बी, बोर्ड। जब जो मेंबर्स होते हैं जो कंपनी को चलाते हैं, जिनको हम संचालक या ऑपरेटर बोलते हैं, तो उनको हम बोर्ड बोलते हैं। जैसे कि आपने सुना होगा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, तो उनको हम बोर्ड बोलते हैं। और ये जो पब्लिक होती है, जो शेयर होल्डर्स होते हैं, उनके द्वारा ही ये अपॉइंट किए जाते हैं मेजोरिटी से, और ये उनके बिहाफ पर काम करते हैं, यानी कि इनको हम एक तरह से उनका शेयर होल्डर्स का रिप्रेजेंटेटिव भी बोल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक पूंजी वाली कंपनी का अस्तित्व अपने सदस्यों से होता है, यानी कि the existence of a company, capital company comes from its members. Different होती है, एक ही होती है, कम होती है या अधिक होती है। तो फ्रेंड्स बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर है ए, डिफरेंट। एक पूंजी वाली कंपनी का अपने सदस्यों से बिल्कुल डिफरेंट होती है, उसकी अलग एंटिटी होती है, उसका एक परपेचुअल सक्सेशन होता है, कॉमन सील होती है, वो हर चीज़ में अपने सदस्यों से अलग होती है। तो ए ऑप्शन हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, साझेदारों के आपसी अधिकार और कर्तव्य तय किए जाते हैं, यानी कि partner decided all rights and duties. अब पार्टनर्स के सभी राइट्स एंड ड्यूटीज कहाँ पर डिसाइड की जाती हैं? पार्टनरशिप एक्ट के अकॉर्डिंग, पार्टनरशिप डीड के अकॉर्डिंग, गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग या चीफ, चीफ जस्टिस के अकॉर्डिंग। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, यानी कि पार्टनरशिप, जिसे हम साझेदारी संलेख भी बोलते हैं। हर पार्टनरशिप फर्म को एक पार्टनरशिप डीड बनानी होती है। अगर वहाँ पे पार्टनरशिप डीड नहीं होती है तो उनको टेबल ए फॉलो करनी होती है, जिसमें सभी चीज़ मेंशंस होती हैं। तो वैसे तो हर कंपनी अपनी एक अलग पार्टनरशिप डीड बनाती है, लेकिन अगर वहाँ पे पार्टनरशिप डीड नहीं है, पार्टनरशिप डीड की एब्सेंस में वो अपने टेबल ए को फॉलो कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो कि आज की वीडियो का हमारा लास्ट क्वेश्चन भी है, प्रधान और अभिकर्ता का संबंध होता है, यानी कि ओनर और एजेंट का रिलेशन क्या होता है, किसमें होता है? सोल ट्रेड में, पार्टनरशिप ऑर्गेनाइजेशन में, कंपनी संगठन में, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो बताइए फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर? इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, जो कि है साझेदारी संगठन। साझेदारी संगठन के अंदर पार्टनर, ओनर और एजेंट का रिलेशन होता है, जिसमें कि एजेंट जो होते हैं वो उनके पार्टनर्स कहलाते हैं और पार्टनरशिप फर्म ओनर की तरह काम करती है। तो व्यावसायिक अर्थशास्त्र है, यानी business economics is a science and art, science and art या नो वन, यानी कोई नहीं। तो बताइए फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है।
इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी यानी three, science and art. Science and art इसलिए है क्योंकि व्यवसाय अर्थशास्त्र में कुछ आ, ऐसे रूल्स, कुछ प्रिंसिपल्स होते हैं जिसको फॉलो करना पड़ता है, और आर्ट हम इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसमें अपनी एक क्रिएटिविटी होती है कि आप बिजनेस को किस तरह से रन करेंगे या फिर उसके लिए क्या, किस तरह के मेथड्स या फिर प्रिंसिपल्स को अडॉप्ट करेंगे। तो ये अपनी एक क्रिएटिविटी है, आप उसके अकॉर्डिंग अपने बिजनेस को चला सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यवसायिक अर्थशास्त्र निम्न की शाखा है, यानी business economics is the branch of the following. A परंपरागत अर्थशास्त्र यानी conventional economics, B science, C art या डी पॉलिटिकल साइंस यानी राजनीतिक विज्ञान। तो बताइए फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए जो कि है कन्वेंशनल इकोनॉमिक्स। बिजनेस इकोनॉमिक्स एक कन्वेंशनल इकोनॉमिक्स की ब्रांच है। नेक्स्ट है, व्यावसायिक अर्थशास्त्र अध्ययन करता है केवल, यानी बिजनेस इकोनॉमिक्स स्टडी करता है, किसकी स्टडी करता है? इकोनॉमिक इवेंट्स की, नॉन इकोनॉमिक इवेंट्स की, बोथ ऑफ these या नो वन। तो आपको बताना है कि अगर आपने फ्रेंड्स अर्थशास्त्र पढ़ा होगा अपने इंटर में तो आपको पता चला होगा कि उसके अंदर आपने किस किस एस्पेक्ट्स की चीजों को डिस्कस किया था। तो फ्रेंड्स का राइट आंसर है थ्री जो कि है दोनों। आपने उसके अंदर इकोनॉमिक्स यानी हम बात कर सकते हैं मॉनेटरी टर्म्स में, नॉन इकोनॉमिक्स यानी हम बात कर सकते हैं बिहेवियरल टर्म्स में। आपने monetary terms as well as behavioural terms के जो भी इवेंट्स होते हैं उनको डिस्कस किया था, उसके अकॉर्डिंग आपने वर्किंग कंडीशंस देखी थी, ग्रोथ रेट देखी होगी, नेशनल इनकम देखी होगी। तो उसमें पूरी इकोनॉमिक्स में हम इकोनॉमिक्स और नॉन इकोनॉमिकल दोनों इवेंट के ऊपर बात करते हैं। नेक्स्ट है, निर्णय है यानी the decision is A a managerial work, B a continuous process, C a intellectual process या D all of the above. तो बताइए फ्रेंड्स डिसीजन जो होता है वो किस तरह का कार्य है। तो फ्रेंड्स का राइट आंसर है फोर यानी ऑल ऑफ द अबव. एक निर्णय में मैनेजरियल वर्क भी आता है क्योंकि इसके अंदर आप आ, सारे मैनेजमेंट के रिलेटेड जो भी प्रोसेस होती है वो आप अडॉप्ट करते हैं। कंटिन्यूअस प्रोसेस है क्योंकि किसी भी चीज़ में आप डिसीजन लेंगे तो वो ये, ये नहीं है कि आपका डिसीजन जो है वो आज ही फिनिश हो गया, आपको कल किसी और पर्पज से डिसीजन लेना होगा, किसी और काम को लेकर डिसीजन लेना होगा। तो एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है जो कि आपका ऑल ओवर द टाइम चलता रहता है। नेक्स्ट है एन इंटेलेक्चुअल प्रोसेस। तो एक डिसीजन जो है वो इंटेलेक्चुअल प्रोसेस है। आप किसी छोटे से छोटे, बड़े से बड़े किसी भी तरह के डिसीजन लोगे तो आप में उसमें आपकी इंटेलेक्चुअल थिंकिंग जो है वो यूज होगी। तो एक इंटेलेक्चुअल प्रोसेस है। तो इसका राइट आंसर है उपयुक्त सभी।
नेक्स्ट है, सभी निर्णय होते हैं। तो बताइए फ्रेंड्स, सभी निर्णय कैस किस तरह के होते हैं? All decisions are made only positive, only negative, positive and negative या इंस्ट्रक्शनल। तो बताइए फ्रेंड्स, किस तरह के डिसीजंस होते हैं? इसका राइट आंसर है थ्री, जो कि है पॉजिटिव एंड नेगेटिव। जो डिसीजंस जो होते हैं सिर्फ पॉजिटिवली नहीं होते, या फिर हम ये नहीं कह सकते कि सिर्फ नेगेटिव डिसीजंस ही सारे लिए जाते हैं। हमारे जो बिजनेस में डिसीजंस लिए जाते हैं वो पॉजिटिव साथ ही साथ नेगेटिव भी लिए जाते हैं, क्योंकि कुछ डिसीजंस ऐसे होते हैं जिसमें हमें लगता है कि हमारा लॉस है, लेकिन फिर भी हमें वो लेने पड़ते हैं, क्योंकि अगर हम उस डिसीजन को नहीं लेंगे, क्योंकि आपने सुना होगा कि जि-, जहाँ जितना हमें लॉस दिखाई देता है वहाँ प्रॉफिट भी उतना ही होता है। तो कुछ इसी तरह के कुछ ऐसी कंडीशंस होती हैं, कुछ इस तरह के सर्कमस्टांसेस बन जाते हैं कि वहाँ पर हमें पॉजिटिव भी डिसीजंस लेने पड़ते हैं, कहीं हमें नेगेटिव डिसीजंस भी लेने पड़ते हैं। नेक्स्ट आता है मांग पूर्वानुमान का आशय, यानी द डिमांड फोरकास्ट इज. तो बताइए फ्रेंड, डिमांड फोरकास्ट क्या है? Analytical, analysis of future sale है, करंट सेल एनालिसिस है, एनालिसिस ऑफ पास्ट सेल है, या फिर नाइदर ऑफ द अबव है। तो हमारी एक डिमांड फोरकास्ट क्या है? तो फ्रेंड्स का राइट आंसर है ए, जो कि है analysis of future sale. Demand forecast के अंदर हम ये देखते हैं कि हमारी जो प्रोडक्ट की डिमांड है वो कितनी होगी, तो वो डायरेक्टली हमारी सेल पे डिपेंड करती है। तो जिससे क्या होगा कि हम अपनी सेल देख पाएँगे कि फ्यूचर में हमारी कितनी सेल होने वाली है, तो उस अकॉर्डिंग हम, अ, अपना प्रोडक्शन करेंगे, उसी के अकॉर्डिंग हम सारी जो भी प्रोसेसिंग है या फिर रॉ मटेरियल की परचेजिंग है वो सारे डिसीजंस हम ले पाएँगे। तो डिमांड फोरकास्ट में हमारी फ्यूचर सेल्स की एनालिसिस की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मांग की लोच एक कथन है, यानी elasticity of demand is a statement. ये किस तरह का स्टेटमेंट है? क्वालिटेटिव स्टेटमेंट है, कॉन्सिक्वेंशियल स्टेटमेंट है, बोथ ऑफ द अबव है, या नाइदर ऑफ द अबव है? तो बताइए फ्रेंड्स क्या होगा इसका right answer. Friends, elasticity of demand एक कॉन्सिक्वेंशियल, अ, स्टेटमेंट है जिसके अंदर हम, अ, डिमांड, अगर हम, आपने देखा होगा कि जब भी हम किसी चीज की इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड की बात करते हैं तो हमें वहाँ पे पता चलता है कि जब भी हमारे प्राइस में किसी भी तरह के कोई चेंजेस होंगे तो हमारी डिमांड पे क्या इफेक्ट पड़ेगा, यानी वो हमें एक परिणाम बताता है। तो डिमांड और इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड एक तरह से हमारा एक कॉन्सिक्वेंशियल स्टेटमेंट है, ठीक है। नेक्स्ट है, मांग की लोच प्रभावित होती है। तो फ्रेंड्स, मांग की लोच हमारी किससे प्रभावित होती है? नेचर ऑफ द ऑब्जेक्ट से, बायर्स ग्रुप से, वैल्यू ऑफ द फर्म से, या फिर ऑल ऑफ द अबव से। तो फ्रेंड्स का राइट आंसर है डी, यानी कि उपयुक्त सभी। देखिए फ्रेंड्स, मांग की जो लोच है यानी डिमांड जो है हमारी वो डिपेंड करती है हमारी नेचर ऑफ द ऑब्जेक्ट यानी हमारे प्रोडक्ट है वो किस तरह का है, ठीक है। और साथ ही साथ बायर्स ग्रुप पे भी, अगर किसी मार्केट में बायर्स उस पर्टिकुलर एरिया में कम है तो वहाँ पे हमारी डिमांड क्या होगी, कम होगी। लेकिन अगर हम किसी प्रोडक्ट को अपने इस तरह से उस मार्केट में सेल कर रहे हैं जहाँ पे बायर्स बहुत हैं तो वहाँ पे क्या होगी, ऑफकोर्स हमारी डिमांड जो है वो इंक्रीज हो जाएगी। साथ ही साथ वस्तु का मूल्य, अगर हमारे प्राइस जो हैं किसी भी प्रोडक्ट के वो इस तरह के हैं कि जिस भी एरिया में हम उसको सेल कर रहे हैं वहाँ पे वो अफोर्डेबल है, हर पर्सन उसको अफोर्ड कर सकता है, तो ऑफकोर्स हमारे वहाँ पे प्रोडक्ट जो है उसकी डिमांड बढ़ेगी। लेकिन अगर हमने अपने प्रोडक्ट की जो प्राइस है वो बहुत हाई रख दी है तो किसी कोई भी पर्सन उसको अफोर्ड नहीं कर पाएगा, तो वहाँ पे क्या होगी, डिमांड हमारी डिक्रीज हो जाएगी। तो ये सारे फैक्टर्स जो है वो इफेक्ट करते हैं इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड में। नेक्स्ट है पूर्ति से आश्रय है यानी सप्लाई मीन, सप्लाई का मतलब क्या होता है, उत्पादित माल की मात्रा यानी क्वांटिटी ऑफ प्रोडक्ट या stock of goods produced, quantity of available goods for sale या फिर the sum of the produced and imported goods. तो बताइए फ्रेंड्स, पूर्ति यानी सप्लाई से आपका क्या आशय है? तो फ्रेंड्स का राइट आंसर है थ्री, जो कि है quantity of available goods for sale. जो भी हमारे पास किसी भी प्रोडक्ट की अवेलेबिलिटी होगी तभी तो हम उसको सप्लाई कर पाएंगे। तो अगर हमारे पास किसी प्रोडक्ट की सेल करने के लिए और जो क्वांटिटी हमें चाहिए वो हमारे पास अवेलेबल है तो वो हमारी सप्लाई को बताता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृषि उत्पादन की पूर्ति निर्भर करती है, यानी कृषि उत्पादन की जो पूर्ति है वो किस पे निर्भर करती है? Natural causes, tax treaty policy, technological development या value of other things. Friends देखो यहाँ पर बहुत सारी चीजें हैं जो कि हमारे माइंड में यहाँ पे घूमेंगी कि इसका क्या आंसर हो सकता है, लेकिन हमें इन चार ऑप्शंस में से डिफाइन करना है कि कौन सा आंसर जो है वो हमें ज्यादा लगता है कि ये हाँ ये हो सकता है। देखिए टैक्स ट्रीटी पॉलिसी बिल्कुल नहीं हो सकती। तकनीकी विकास, तकनीकी विकास ये डिपेंड करता है कि एरिया कौन सा है, तो हम ये नहीं बोल सकते कि हमारी जो सप्लाई ऑफ एग्रीकल्चर प्रोडक्शन है वो तकनीकी विकास से हमारे डिपेंड करेगी। वैल्यू ऑफ अदर थिंग्स ये भी हम नहीं बोल सकते। तो इसका जो राइट आंसर है वो है प्राकृतिक कारण, नेचुरल कॉजेज से हमारी जो सप्लाई ऑफ एग्रीकल्चर प्रोडक्शन है वो डिपेंड करती है, क्योंकि जिस तरह का हम एग्रीकल्चर कर रहे हैं, क्रॉप कर रहे हैं, अगर उस तरह का हमारे पास एनवायरनमेंट नहीं है, नेचुरल कॉजेज वहाँ पे बहुत ज़्यादा हैं, तो वहाँ पर क्या होगा, हमारा प्रोडक्शन नहीं हो पाएगा, प्रोडक्शन नहीं होगा तो हम उसको सप्लाई नहीं कर पाएंगे। तो हमारे जो नेचुरल कॉजेज हैं वो हमारे ज़्यादा निर्भर करते हैं। नेक्स्ट है पूर्ति के नियम का आशय यानी law of supply means quantitative, qualitative, both of the above या नाइदर ऑफ द अबव। तो पूर्ति के नियम का क्या आशय है? तो फ्रेंड्स पूर्ति के नियम का यहाँ पर आशय है क्वालिटेटिव, जो कि हमारा ऑप्शन टू है करेक्ट। नेक्स्ट है सम विच्छेद बिंदु से क्या आशय है यानी ब्रेक इवन पॉइंट मीन्स। आपने पढ़ा होगा फ्रेंड्स ब्रेक इवन पॉइंट क्या होता है।
No profit no loss at production और सेल्स लेवल, या फिर बी प्रॉफिट एट प्रोडक्शन और sales level, C loss at production और सेल्स लेवल, या फिर four neither of the above. तो बताइए फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, जिसमें नो प्रॉफिट नो लॉस होता है प्रोडक्शन और सेल्स लेवल पर। हमने पढ़ा था फ्रेंड्स कि ब्रेक इवन पॉइंट उस पॉइंट को बताता है जहाँ पर ना तो हमें प्रॉफिट होता है ना ही हमें लॉस होता है। ठीक है, नेक्स्ट है विक्रय मूल्य की कमी से क्या प्रभावित होता है। What is the impact of the selling price reduction? A equilibrium point, B security limit, C contribution या D all of the above. तो बताइए फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। फ्रेंड्स जब भी हम किसी भी प्रोडक्ट के प्राइस के मूल्य को कम करते हैं, ठीक है, तो वहाँ पर क्या होता है, ब्रेक इवन पॉइंट हमारा नहीं हो सकता, ना ही हमारा सिक्योरिटी लिमिट हो सकती है, अंशदान कंट्रीब्यूशन भी हमारा इतना इफेक्ट नहीं पड़ेगा। यहाँ पर ये सारे पॉइंट को हम इंक्लूड करना पड़ेगा, सिर्फ एक पॉइंट को लेकर नहीं बोल सकते कि इस पे डिपेंड करेगा या फिर इससे इम्पैक्ट पड़ेगा। ये सारे ही पॉइंट हमारे जो प्राइस का जो मूल्य डाउन होगा उस पर इम्पैक्ट करेंगे। तो इसका राइट आंसर है फोर, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट है व्यावसायिक अर्थशास्त्री सहायता करता है, यानी बिजनेस इकोनॉमिक्स हेल्प करता है to increase profit, to increase losses, all of the above या none of the above. Friends हम सब जानते हैं कि हम जब भी किसी बिजनेस को करते हैं तो वो बात अलग है कि अब आज जो हम हमारा जो ऑब्जेक्टिव बन गया है वो हो गया है फर्स्ट सर्विस सेकंड प्रॉफिट, लेकिन ओवरऑल फिर भी हम प्रॉफिट की ही बात करते हैं। कोई भी बिजनेसमैन ये नहीं चाहेगा कि उसकी फॉर्म जब भी वो इस्टेब्लिश कर रहा है, क्योंकि सबको पता होता है कि इस्टेब्लिश टाइम में ही हमारा हम प्रॉफिट लेके नहीं चल सकते, क्योंकि नई नई फॉर्म है, उसको मार्केट में इस्टेब्लिश होने में टाइम लगेगा, गुडविल बनाने में टाइम लगेगा, लेकिन फिर भी वो ये एक्सपेक्ट करता है उसको फर्स्ट ईयर से ही प्रॉफिट हो। तो अर्थशास्त्री की सहायता वो लेता है, तो अर्थशास्त्री क्या हेल्प करेगा, हमारे लाभ को बढ़ाने में हेल्प करेगा, वो उस तरह की प्लानिंग करेगा, उसी तरह के वो सारी प्रोसेसिंग करवाएगा बिजनेस में जिससे कि प्रॉफिट हो। तो लॉस तो बिल्कुल भी नहीं हो सकता। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन वन, जो कि है लाभों को बढ़ाने में। व्यावसायिक अर्थशास्त्री उत्तरदायी होता है, यानी बिजनेस इकोनॉमिस्ट जो होता है वो रेस्पॉन्सिबल होता है किसके प्रति, समाज के प्रति, राष्ट्र के प्रति, उपरोक्त दोनों के प्रति या उपरोक्त दोनों में से कोई नहीं। तो बताइए फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन थ्री, जो कि है उपरोक्त दोनों के प्रति, क्योंकि एक बिजनेस इकोनॉमिस्ट को प्लानिंग करनी पड़ती है, समाज के साथ साथ राष्ट्र को भी ध्यान में रखना पड़ता है। जो जिस भी एरिया में वो काम कर रहा है उस एरिया के लोगों को उसे लिटरेट करना पड़ेगा, उसके अकॉर्डिंग उसको प्रोडक्ट बनाना पड़ेगा, उनको ध्यान में रखते हुए उस प्रोडक्ट के प्राइस रखने पड़ेंगे, उनके वेलफेयर के लिए काम करना पड़ेगा, साथ ही साथ इस तरह से काम करना पड़ेगा कि वो जो हमारा जो राष्ट्र है उसके डेवलपमेंट में हेल्प करे। तो दोनों के प्रति उत्तरदायी होगा।
Production will be maximum when, यानी कि जब टोटल प्रोडक्शन जो है वो मैक्सिमम कब होगा। ऑप्शंस हैं मार्जिनल प्रोडक्शन इज मैक्सिमम, यानी कि जो मार्जिनल प्रोडक्शन है वो हमारा मैक्सिमम होगा। सेकंड है एवरेज प्रोडक्शन मैक्सिमम, थर्ड है marginal production is zero, and D option है हमारा average production is equal to marginal production, यानी कि जब एवरेज प्रोडक्शन और मार्जिनल प्रोडक्शन इक्वल होगा तब हमारा टोटल प्रोडक्शन मैक्सिमम होगा। तो बताइए फ्रेंड्स क्या होगा राइट आंसर? राइट आंसर है मार्जिनल प्रोडक्शन इज जीरो, तब हमारा टोटल प्रोडक्शन मैक्सिमम जाएगा। नेक्स्ट ऑप्शन क्वेश्चन है which of the following concept is considered as a myth, यानी कि ऐसी कौन सी कॉन्सेप्ट है जो कि एक मिथ की तरह कंसिडर्ड की जाती है। ओलिगोपॉली, परफेक्ट कंपटीशन, मोनोपोली या इम्परफेक्ट कंपटीशन। तो फ्रेंड्स का राइट आंसर है B perfect competition. Perfect competition consider की जाती है एक मिथ की तरह। इसमें बताया जाता है कि सब चीज़ बहुत फेवरेबल होंगे, जबकि प्रैक्टिकली ऐसा नहीं होता है कि सब चीज़ आपके फेवर में हो, हर कंडीशन आपके अकॉर्डिंग चले। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is a pricing method. तो प्राइसिंग मेथड क्या है? सीजनल, कॉस्ट प्लस, प्रमोशनल या नन ऑफ दिस। बताइए इसमें से जो कॉस्ट प्राइसिंग मेथड है वो कौन सा है? तो फ्रेंड्स राइट आंसर है बी कॉस्ट प्लस मेथड एक प्राइसिंग मेथड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है demand has the following element, यानी डिमांड के अंदर कौन कौन से एलिमेंट होते हैं? क्वांटिटी, प्राइस, टाइम या ऑल ऑफ दीज। तो फ्रेंड्स का राइट आंसर है D all of these. Next question है national income may be determined through, यानी कि जो नेशनल इनकम है वो किसके थ्रू डिटरमाइन की जाएगी? Income approach, expenditure approach, productive approach या ऑल ऑफ द अबव। तो फ्रेंड्स राइट आंसर है इसका D all of the above, जिसके अंदर इनकम, एक्सपेंडिचर एंड प्रोडक्टिव तीनों अप्रोच को कंसिडर किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है price discrimination policy helps in increasing profit in case of, यानी प्राइस डिस्क्रिमिनेशन पॉलिसी हमारे प्रॉफिट को इन, किस केस में इंक्रीज करती है प्रॉफिट? परफेक्ट कंपटीशन में, मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन में, मोनोपोली में या ओलिगोपॉली में। तो फ्रेंड्स बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर है सी मोनोपोली में जो हमारी प्राइस डिस्क्रिमिनेशन पॉलिसी है वो हमारे प्रॉफिट को इंक्रीज करती है, क्योंकि फ्रेंड्स मोनोपोली में क्या होता है कि जो इंडस्ट्रीज होती हैं वो मोनोपोली क्रिएट कर देती हैं। मोनोपोली इन द सेंस वो जो प्राइस रखती हैं मार्केट में उसी प्राइस पर उनका प्रोडक्ट बिक जाता है, क्योंकि मोनोपोली के अंदर सेलर एक होता है, बायर बहुत सारे होते हैं। तो अगर सेलर एक है तो बायर को अगर वो प्राइस ज़्यादा है किसी भी प्रोडक्ट का तब भी उसको वो प्रोडक्ट उसी से ही खरीदना होगा, क्योंकि किसी और के पास वो अवेलेबल नहीं है। तो इस कंडीशन में जो प्रॉफिट जो होता है इंक्रीज करने में बहुत हेल्प मिलती है। हम tax authorities are grouped into two main wings, administrative and तो आपको बतानी है टू मेन विंग्स हैं, तो एक एडमिनिस्ट्रेटिव है, दूसरी कौन सी है, जुडिशियल है, मैनेजरियल है, एग्जीक्यूटिव या क्लरिकल है। तो फ्रेंड्स राइट आंसर है ए, जो कि है जुडिशियल। नेक्स्ट है what are the exemption, exemption limit in hostel expenditure allowance, यानी हॉस्टल एग्जेम्पशन, एक्सपेंडिचर अलाउंस में कितनी एग्जेम्पशन है, 200 पर मंथ, 300 पर मंथ, 400 पर मंथ या 500 पर मंथ। तो फ्रेंड्स राइट आंसर है बी, जो कि है 300 पर मंथ। नेक्स्ट है income from a farm house is, यानी कि फार्म हाउस से जो इनकम हो रही है वो किस तरह की इनकम है, income from house property, income from business, agriculture income या फिर इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन सी, जो कि है एग्रीकल्चर इनकम। नेक्स्ट है income on which income tax is not charge are called, यानी ऐसी कौन सी इनकम है जिस पे इनकम टैक्स चार्ज नहीं किया जाता है। एग्जेम्पशनल इनकम कहलाती है, प्रिविलेज इनकम कहलाती है, एग्जेम्प्टेड इनकम कहलाती है, नन ऑफ द अबव। तो फ्रेंड्स राइट आंसर है इसका सी, जो कि है एग्जेम्प्टेड इनकम्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है income accrued and received outside India is taxable in the hands of, यानी इनकम अगर कोई भी ऐसी इनकम है जो कि हमारे आउटसाइड इंडिया से हमें रिसीव हुई है या फिर एक्रू हुई है तो वो किसके हैंड से वो, अ, टैक्सेबल मानी जाएगी, non resident, resident and ordinary resident, resident and not ordinary या फिर नन ऑफ दीज। तो फ्रेंड्स का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, जो कि है resident and not, uh, resident and ordinary resident. Next है past untaxed income brought to India is taxable in the hands of, यानी जो पास्ट की अनटैक्स्ड इनकम है अगर वो इंडिया में लाई गई है तो वो किसके हैंड में, अ, टैक्सेबल होगी, resident and not ordinary resident, resident and ordinary resident, non resident या नन ऑफ दीज। तो फ्रेंड्स का राइट आंसर है डी, जो कि है none of the above. Next है exempted incomes are defined under section 15, uh, of Income Tax Act, 18 of Income Tax Act, 10 of Income Tax Act and 20 of Income Tax Act. तो फ्रेंड्स अभी आपने एक क्वेश्चन किया है तो आई होप आपको इसका आंसर पता होगा। इसका राइट आंसर है सी, जो कि है 10 of the Income Tax Act. Next है income absolutely exempt from tax are, uh, listed under, तो जो एब्सोल्युटली एग्जेम्प्ट होती हैं वो किसके अंदर लिस्ट है, सेक्शन 2, सेक्शन 10, सेक्शन 38 या सेक्शन 80 सी। तो फ्रेंड्स राइट आंसर है इसका बी, जो कि है सेक्शन 10। आज की हमारी इस वीडियो का फ्रेंड्स लास्ट, अ, क्वेश्चन है, अ, स्कॉलरशिप ग्रांटेड, यानी स्कॉलरशिप किस तरह की ग्रांट है, फुल्ली एग्जेम्प्टेड है, फुल्ली टैक्सेबल है, पार्शली एग्जेम्प्टेड है या फिर नन ऑफ द अबव। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, जो कि है फुल्ली एग्जेम्प्टेड। तो receipt bill is a part of which of the following, यानी कि जो प्राप्त बिल है निम्न में से किसका भाग होता है, लेजर का, ट्रायल बैलेंस का, जर्नल का या फिर फाइनल अकाउंट का। तो फ्रेंड्स प्राप्य बिल जो होते हैं वो हमारे जर्नल का पार्ट होते हैं, तो यहाँ पे ऑप्शन सी हमारा करेक्ट है।
नेक्स्ट है why is government interested in accounting information, यानी कि जो गवर्नमेंट है वो अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन में इंटरेस्टेड क्यों होती है, यानी उसमें रुचि क्यों लेती है। Government is aware of the business situation in the economy, यानी कि जो ग-, सरकार है वो व्यावसायिक स्थिति की जानकारी रखना चाहती है, जानकारी होती है उसको। Political parties are able to collect donations, यानी कि पॉलिटिकल पार्टी का जो डोनेशंस है उसको कलेक्ट कर सकती हैं। For high taxation, high taxation के लिए, या फिर for tax assessment and defence policy determination, यानी कि कर निर्धारण या फिर रक्षा नीति निर्धारण हेतु। तो फ्रेंड्स सरकार लेखांकन इंफॉर्मेशन जो भी हमारे अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन होते हैं उनमें इंटरेस्ट इसलिए देती है क्योंकि उससे इंफॉर्मेशन मिल जाती है कि कंट्री के अंदर जो बिजनेस है उनकी क्या सिचुएशंस हैं, जिसके अकॉर्डिंग वो पॉलिसी बनाने में उनको हेल्प मिलती है और साथ ही साथ उन्हें किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम होती है तो ईजिली वो उसके लिए एक्शंस ले सकती हैं। तो ऑप्शन ए हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is the amount withdrawal for purchase for personal use by the business owners, यानी कि अगर कोई भी व्यापारी अपने व्यापार से किसी भी तरह की राशि निकालता है तो उसको लिए हम कौन सा टर्म यूज करते हैं, द कमीशन, इंटरेस्ट, कैश या फिर विड्रॉल। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो हमारा, अ, ऑप्शन है, अगर हम ऑप्शन के अकॉर्डिंग देखें तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर होगा उसको हम बोलते हैं ड्राइंग्स। लेकिन फ्रेंड्स ऑप्शन में हमारे ड्राइंग्स कहीं भी गिवन नहीं है तो कमीशन तो ये बिल्कुल हो नहीं सकता, इंटरेस्ट बिल्कुल भी नहीं होगा और कैश, कैश भी नहीं होगा। तो हम इसका राइट आंसर मानेंगे डी, विड्रॉल। कई बार फ्रेंड्स एग्जाम में इस तरह के क्वेश्चंस आ सकते हैं और ये प्रीवियस ईयर का ही क्वेश्चन है, तो यहाँ पे विड्रॉल ऑप्शन में आया था तो आपको विड्रॉल ही टिक करना है, क्योंकि आप देख लीजिए, वैसे आप सबको पता होगा कि ये ड्राइंग ही है इसका आंसर, लेकिन कई बार ऐसे होते हैं कि वो किसी और टर्म में भी उसको एक्सप्रेस कर सकते हैं, लिख सकते हैं, तो आपको वहाँ पे एलिमिनेशन मेथड से देखना है कि ये ऑप्शन नहीं हो सकते, तो यही इसका करेक्ट आंसर होगा। तो ऑप्शन डी हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट आते हैं how to assess general principles of accounting, यानी कि जो लेखांकन के सामान्य सिद्धांत हैं उसकी परख कैसे की जा सकती है। कॉस्ट के बेसिस पर, on the basis of simplicity, on the basis of utility या फिर on the basis of elasticity. तो फ्रेंड्स लेखांकन के सिद्धांत होते हैं उसका हम परख कर सकते हैं, अ, उसकी यूटिलिटी के बेसिस पे, यानी कि कोई भी, अ, जो हम ट्रांजैक्शन कर रहे हैं उसकी क्या यूटिलिटी है। तो ये प्रिंसिपल ऑफ अकाउंटिंग भी है कि हम यूटिलिटी के बेसिस पर उसके, उसको असेस कर सकते हैं। तो हमारा ऑप्शन सी करेक्ट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, लेजर इज प्रिपेयर्ड यानी कि खाता बही तैयार की जाती है। फ्रॉम परचेज बुक ओनली यानी कि परचेज बुक से, सेल्स ओनली सेल्स से, कैश ओनली कैश से, from the books of account and journal यानी कि जो प्रारंभिक लेखे की बहियाँ और जर्नल से हम पता कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स खाता बही हम तैयार कर सकते हैं from the books of accounts and journals यानी कि जर्नल से या फिर हमारे जो हमारे अकाउंटिंग की बुक्स होती हैं उनसे हम अपने लेजर को प्रिपेयर कर सकते हैं। तो ऑप्शन डी हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, the process of capital formation depends यानी कि जो कैपिटल फॉर्मेशन है उसकी प्रोसेसिंग किस पर डिपेंड करती है, नेशनल इनकम पे, at the expense, on foreign aid या फिर वी सेविंग। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें कैपिटल फॉर्मेशन की कि वो किस पे निर्भर करती है, तो फ्रेंड्स कैपिटल फॉर्मेशन हमारी निर्भर करती है सेविंग्स पे कि हम कितना सेव करके चल रहे हैं, क्योंकि सेव करेंगे तभी हमारी कैपिटल फॉर्मेट होगी, उसका फॉर्मेशन होगा। तो यहाँ पे ऑप्शन डी हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, contains the word attainment. Attainment word जो है वो किसके लिए यूज किया गया है या फिर उसके अंदर क्या क्या सम्मिलित हैं? ओनली कॉमर्शियल क्रेडिटर्स यानी कि केवल व्यापारिक लेनदार, ट्रेडर्स डेटर्स ओनली यानी कि केवल व्यापारिक देनदार, commercial debtors and received bills यानी कि व्यापारिक देनदार एवं प्राप्य बिल, या फिर trade creditors and bills receivable bill payable यानी कि व्यापारिक लेनदार एवं देय बिल। तो फ्रेंड्स प्राप्य की हम बात करें तो इसमें सम्मिलित किए जाते हैं commercial debtors and receivable bills, क्योंकि फ्रेंड्स कोई भी देनदार होगा तो वो हमें पैसा देगा तो प्राप्य हमारे पास आएँगी, और अगर कोई बिल्स होगा रिसीव्ड जो हमने किया है तो उससे भी हमारी जो है अटेनमेंट होगा, यानी कि हमारे पास कुछ हम रिसीव करेंगे उनसे। तो ये दोनों ही चीजों को अटेनमेंट के अंदर इंक्लूड किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, which of the following determines what to do यानी कि इनमें से कौन हमें निर्धारित करेगा कि हमें क्या करना है, हमारी पॉलिसीज, हमारा व्यू डिजाइन, प्रोसीजर या फिर एक ऑब्जेक्ट। तो फ्रेंड्स हमें क्या करना है ये हमें निर्धारण करेंगे हमारे ऑब्जेक्ट, क्योंकि ऑब्जेक्ट के बेसिस पे ही हमें एक आउटलाइन मिल जाएगी कि हमारे ये ऑब्जेक्ट है, अब हमें इस वे में चलना है, हमें इसको टारगेट करना है, इसको अचीव करना है। तो अगर हमें हमारे ऑब्जेक्ट क्लियर पता होंगे तो हमें सारी चीज़ें पता होंगी कि हमें क्या कैसे करना है। जैसे कि फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे BEd Entrance Exam की यहाँ पे प्रैक्टिस Set की बात कर रहे हैं, उसको डिस्कस कर रहे हैं, तो हमारा ऑब्जेक्ट क्या है कि हमें BEd Entrance Exam जो है वो क्लियर करना है। तो आपको पता है आपको क्लियर करना है, इसलिए आप ये वीडियो देखोगे। लेकिन अगर आपको लगता है कि मेरा हमारा आपको पता ही नहीं है कि आपको कौन सा एग्जाम क्लियर करना है, तो आप इस वीडियो को नहीं देखोगे। तो क्या है, आपको आपका उद्देश्य पता है, उसके अकॉर्डिंग आप वो काम कर रहे हो, यानी उसकी Preparation कर रहे हो। तो यहाँ पे ऑप्शन डी हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
The following is a personal account, यानी कि निम्न में से व्यक्तिगत खाता है। Building account, pay account, goods account या फिर कैपिटल अकाउंट। तो फ्रेंड्स अगर हम व्यक्तिगत खाते की बात करें तो व्यक्तिगत खाते में वो खाते आते हैं जो कि किसी व्यक्ति को रिप्रेजेंट करते हैं या फिर व्यक्ति द्वारा बनाए गए होते हैं या फिर व्यक्ति को रिप्रेजेंट करते हैं। तो फिर यहाँ पे जो हमारा ऑप्शन डी है कैपिटल अकाउंट, ये हमारा क्रिएट किया गया है और ये एक व्यक्ति को बता रहा है या एक संस्था को बता रहा है। तो यहाँ पे कैपिटल अकाउंट हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है प्रीपेड इनकम रिसीव्ड आर, यानी कि जो प्रीपेड इनकम है वो रिसीव्ड की गई है तो वो किस तरह की होती है? एक प्रॉपर्टी की तरह है, एक इनकम की तरह है, एक ऑब्लिगेशंस की तरह है या फिर नाइदर ऑफ the above, यानी कि इनमें से कोई नहीं है। तो फ्रेंड्स अगर हम प्रीपेड इनकम की बात करते हैं तो ये एक ऑब्लिगेशन यानी कि एक दायित्व होती है हमारे लिए कि अब हमने इसको रिसीव कर लिया है एडवांस में, अब हमें इसके लिए ड्यूटी परफॉर्म करनी है। यानी कि कोई भी आपने इनकम रिसीव की है, आपने इनकम तो रिसीव कर ली लेकिन उसके बिहाफ पर आपने कोई काम अभी नहीं किया है, तो आपकी रेस्पॉन्सिबिलिटी आपकी, आपको वो काम करना है। तो ये यहाँ पे ऑप्शन आपका सी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है cash account will not be affected by, जो कैश अकाउंट है वो हमारा किससे अफेक्ट नहीं होगा। ऑप्शन है कैश पेमेंट टू, फ्रेंड्स यहाँ पे ये गलत टाइप हो गया है, आप यहाँ पे कर लीजिएगा कि जो हमने कैश पेमेंट करेंगे वो होगा हमारा क्रेडिटर को, ठीक है। तो cash payment to creditors, discount received, cash sale या फिर कैश फ्रॉम डेटर्स। तो फ्रेंड्स हमारा जो कैश होगा जो हमारा अफेक्टेड नहीं होगा वो होगा हमारा डिस्काउंट रिसीव से। हमने किसी भी तरह की डिस्काउंट रिसीव किया है तो उससे हमारे कैश को किसी भी तरह का कोई भी अफेक्ट नहीं होगा वो हमारा। जबकि अगर कोई लेनदार यहाँ पे पेमेंट कर रहा है तो उससे अफेक्ट होगा। हमने लेनदारों को कोई पेमेंट किया है, नगद बिक्री या फिर देनदारों से कोई माल प्राप्त किया है, उससे हमारा अफेक्ट होगा, लेकिन हमारा डिस्काउंट से कोई अफेक्शन नहीं होगा। तो यहाँ पर हमारा बी करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट आता है पेटेंट राइट्स। पेटेंट जो है वो अधिकार है कौन सा, रियल अकाउंट का या फिर पर्सनल अकाउंट, नॉमिनल लेजर या फिर ऑल these. तो फ्रेंड्स जो हमारे पेटेंट होता है वो हमारा पार्ट होता है हमारे रियल अकाउंट का, यानी कि वास्तविक खाते का। तो यहाँ पे ऑप्शन वन हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है only person accounts and real accounts are shown, यानी कि केवल personal accounts and real accounts show किए जाएँगे तो कहाँ शो किए जाएँगे? इन द ट्रायल बैलेंस यानी कि तलपट में, इन फाइनल अकाउंट यानी कि आर्थिक चिट्ठे में, in profit and loss account या फिर ट्रेडिंग अकाउंट। तो फ्रेंड्स अगर हम पर्सनल एंड रियल अकाउंट की बात करें तो ये सारे हमारे शो किए जाते हैं फाइनल अकाउंट के अंदर। तो यहाँ पे ऑप्शन बी हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
Every transaction has an effect, यानी कि प्रत्येक लेनदार लेन देन का प्रभाव पड़ता है, तो कितनी जगह पड़ता है, three side, four side, two side या फिर फाइव साइड। तो फ्रेंड्स अगर हम लेनदारों की यहाँ पे बात करें कि वो सॉरी किसी भी लेन देन की बात करें कि कहाँ कहाँ उनका फर्क पड़ता है, तो वो पड़ता है टू साइड, वो credit side and debit side, क्योंकि हम सब जानते हैं कि ये बेसिक रूल है कि जितने भी ट्रांजेक्शन्स होंगे उनके दो साइड होंगे, एक डेबिट साइड होगी, एक क्रेडिट साइड होगी। वन साइड ट्रांजेक्शन कोई भी नहीं होगा, ना ही वो वैलिड माना जाएगा। तो ट्रांजेक्शन्स, सभी ट्रांजेक्शन्स के दो साइड होंगे। नेक्स्ट है installation expenses of a new machine will be debited, यानी कि जो इंस्टॉलेशन किया गया है न्यू मशीन का वो डेबिट होगा। In cash account, cash account में, मशीन अकाउंट यानी मशीन खाते में, in profit and loss account या फिर इन एस्टैब्लिशमेंट एक्सपेंडिचर अकाउंट, यानी कि जो भी हमारा एस्टैब्लिशमेंट के टाइम पे जो एक्सपेंसेस हुए हैं उसमें स्थापना व्यय में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अगर हम बात करें कि कोई नई मशीन को हमने स्टैब्लिश किया है और उसका जो अमाउंट है वो कहाँ डेबिट किया जाएगा, तो फ्रेंड्स वो मशीन अकाउंट में किया जाएगा, क्योंकि उसका जो अमाउंट है स्टैब्लिशमेंट का उसको मशीन अकाउंट के अंदर ही इंक्लूड कर दिया जाता है मशीन के प्राइस के साथ। तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट है what is the purpose of the business, यानी कि बिजनेस का क्या उद्देश्य है। यूटिलिटी जनरेशन यानी कि उपयोगिता सृजन, मेकिंग अ प्रॉफिट लाभ कमाना, सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी सामाजिक उत्तरदायित्व, या फिर fulfilment social responsibility while making profit, यानी कि लाभ कमाते हुए सामाजिक उत्तरदायित्व को पूरा करना, यानी कि आप प्रॉफिट तो अर्न कर रहे हो लेकिन साथ में आप सर्विस भी अच्छी दे रहे हो अपनी सोसाइटी को। तो फ्रेंड्स अगर हम बिजनेस के उद्देश्य की बात करें तो यहाँ पे ऑप्शन बी हमारा, डी हमारा करेक्ट है, क्योंकि फ्रेंड्स किसी भी यूटिलिटी क्रिएट करना ये उद्देश्य है, लेकिन हमने ये प्राइमरी उद्देश्य नहीं कह सकते, जबकि ऑप्शंस में हमारे प्राइमरी उद्देश्य भी दिए हुए हैं, तो ये नहीं होगा। मेकिंग प्रॉफिट, प्रॉफिट नहीं बनाना ये तो बिल्कुल भी हम नहीं कह सकते हो। और अगर हम सिर्फ सर्विस की बात करें तो वो भी नहीं है, क्योंकि हर पर्सन बिजनेस करता है प्रॉफिट अर्न करने के लिए। तो ना तो आप प्रॉफिट अर्न करें, ना ही आप पूरी तरह से आप सर्विस बेस्ड हों। आप ऐसा करें कि सर्विस भी अच्छी प्रोवाइड हो सके और आपको भी प्रॉफिट अर्न हो। तो यहाँ पे ऑप्शन डी हमारा बिल्कुल करेक्ट है, जो कि सर्विस की भी बात करता है यहाँ पे, सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी की, और साथ ही साथ प्रॉफिट बनाने की भी बात करता है। तो यहाँ पे ऑप्शन हमारा डी करेक्ट होगा। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड नंबर टू, यानी कि जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड टू है of the international accounting standard committee, वो हमारा किससे रिलेटेड है। मैंने आपको बताया था कि इन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के सिर्फ और सिर्फ आप ये देख लीजिए कि ये किससे रिलेटेड है, इससे अंदर आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है क्योंकि आपके एग्जाम में बहुत बेसिक क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है।
तो आपको दो याद रखना है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड किससे रिलेटेड है, valuation of presentation of inventory, depreciation accounting, information to be disclosed and none of the above. तो देखिए दो की यहाँ पर अगर हम बात करें तो ये हमारा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड टू जो है वो हमारा यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा A, valuation and presentation of inventory से। डेप्रिसिएशन की बात करें तो डेप्रिसिएशन हमारा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड सिक्स से रिलेटेड है एंड हमारा जो इंफॉर्मेशन टू बी डिस्क्लोज्ड है ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड वन है। Disclosure of accounting policies, two inventory, three cash flow statement, four contingency event, five prior period, six depreciation. ठीक है, तो इस तरह से पूरे हैं ट्वेंटी टू या ट्वेंटी वन तक हैं, तो आप इनको बस याद कर लीजिए कि ये किससे किससे रिलेटेड है, बस इसके अंदर आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट अब हम बात करते हैं the chartered accountant act was enacted in the year. जो चार्टर्ड अकाउंटेंट एक्ट है ये हमारा कब आया था? 1951, 55, 59 या फिर 49 में। तो चार्टर्ड अकाउंटेंट एक्ट जो है वो हमारा आया था 1949 में, तो ऑप्शन फोर यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। ठीक है, पूरी तरह से इसको यहाँ पे लागू कर दिया गया था 49 में। नेक्स्ट आते हैं the first accounting standard issued by the accounting standard board of India. जो हमारा फर्स्ट अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है वो जो इश्यू किया गया था accounting standard board of India के द्वारा वो कौन सा है? अभी अभी मैंने आपको बताया था वैल्यूएशन ऑफ इन्वेंट्री, तो देखिए ये तो आपको पता ही चल गया टू है। डेप्रिसिएशन ये भी मैंने आपको बता दिया six. Disclosure of accounting policy and revenue recognition इसमें से बताना है, तो डिस्क्लोजर ऑफ अकाउंटिंग पॉलिसी मैंने आप, आपको बताया था कि हमारा फर्स्ट से रिलेटेड है। तो देखिए यहाँ पर जो हमारा राइट आंसर है यहाँ पे फर्स्ट ही पूछा गया है, तो ऑप्शन थ्री राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, रेवेन्यू रिकॉग्निशन आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है अगर आपको पता है तो। ठीक है, देखिए नहीं तो आप सीरियल वाइज इसको ऐसे रिकॉल कर सकते हैं। First disclosure of accounting policy, two inventory, three cash flow statement, four contingency event, five prior period, six depreciation, seven construction, eight research and development, nine revenue recognition. ठीक है, तो ये नाइन क्या हो गया, रेवेन्यू रिकॉग्निशन। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं goods withdrawn by the proprietor from business for his personal use will be credited to. अब एक प्रोप्राइटर है अपने पर्सनल यूज के लिए बिजनेस से विड्रॉ करता है तो वो उसमें वहां पर क्रेडिट कौन सी आइटम की जाएगी या फिर कौन सा अकाउंट किया जाएगा, sales account, purchase account, suppliers account या फिर स्टॉक अकाउंट। तो यहाँ पर बात की जा रही है उसके विड्रॉल से रिलेटेड है। तो देखिए जो स्टॉक अकाउंट है यानी कि जो विड्रॉल करेगा वो उसके पास कभी ना कभी स्टॉक में रखा रहा होगा, वो वही उसको आ, क्या करेगा वहां से पर्सनल यूज के लिए निकालेगा, इसलिए स्टॉक अकाउंट किया जाएगा। परचेज नहीं कर सकती क्योंकि हमें नहीं पता जो स्टॉक वो निकाल रहा है या फिर जो पर्सनल यूज के लिए निकाल रहा है वो परचेज से निकाल रहा है। सेल्स भी नहीं आ सकता क्योंकि सेल्स अकाउंट तब आएगा जब वो कुछ सेल से रिलेटेड कोई ट्रांजेक्शन करेगा। सप्लायर्स भी नहीं हो सकता।
स्टॉक इसलिए होगा क्योंकि वो कुछ माल उसके बिजनेस में रखा हुआ है एज अ स्टॉक, वो वहाँ से अपने पर्सनल यूज के लिए निकाल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे फोर हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, which of the following is not a function of accounting. अब आपको इसमें से बताना है कौन सा अकाउंटिंग का फंक्शन नहीं है। Keeping systematic record, protecting properties of business, maximising the results, meeting legal requirements. तो देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें तो एक अकाउंटिंग का काम क्या होता है, जो भी ट्रांजैक्शंस हो रहे हैं उनको रिकॉर्ड करके रखना, जो भी बिजनेस की प्रॉपर्टीज हैं प्रोटेक्ट करना, लीगल रिक्वायरमेंट्स के अकॉर्डिंग सारे काम करना। लेकिन क्या काम नहीं होता, जो भी रिजल्ट्स हैं उसको मैक्सिमाइज करना इसका काम नहीं होता। इसका काम होता है अकाउंटिंग का सिर्फ रिकॉर्ड करना, सिस्टमेटिक वे में रिकॉर्ड करना, उनका मेंटेनेंस देखना सिस्टमेटिक तरीके से हो रहे हैं या नहीं, जो भी रूल्स प्रोवाइड किए हैं उस रूल के अकॉर्डिंग उनका रिकॉर्ड करना, और जो भी प्रॉपर्टीज़ हैं या फिर जो भी लीगल रिक्वायरमेंट्स हैं उन सबको फॉलो करना, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन थ्री जो है वो इसका काम नहीं है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन थ्री हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, which one of the following does not constitute a current liability. अब इसमें से कौन सा हमारा करंट लायबिलिटी का गठन नहीं है? Bills payable, contingent liability, trade creditors या इंटरेस्ट आउटस्टैंडिंग ऑन डिबेंचर्स। तो देखिए करंट लायबिलिटी जो होती है वो लायबिलिटी होती है जो कि आपको एक साल के अंदर पे ऑफ करना होता है, और करंट लायबिलिटी का मतलब ही यही है कि कम से कम यानी कि बहुत कम टाइम पीरियड होता है उसके अंदर आपको इसका पेमेंट करना है। तो देखिए बिल्स पेबल ये होते हैं हमारे वन ईयर के, वन ईयर तक के। ट्रेड क्रेडिटर्स ये भी हमारे करंट लायबिलिटी का पार्ट है, इनकी टाइम पीरियड भी वन ईयर से कम का होता है। इंटरेस्ट आउटस्टैंडिंग ऑन डिवेंचर्स इसका भी टाइम पीरियड हमारा वन ईयर से कम का होता है। अब यहाँ पे जो ज़्यादा है वो है कंटिजेंट लायबिलिटी, इसका टाइम पीरियड ज़्यादा होता है, आकस्मिक होती है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन टू हमारा राइट आंसर हो जाएगा कंटिजेंट लायबिलिटी, क्योंकि इसका हमें कोई पता नहीं होता कि ये लायबिलिटी हमारी है भी या नहीं भी। तो हम कैसे कह सकते हैं कि ये एक साल की है, हो सकता है फ्यूचर में हो जाए, हो सकता है नहीं हो, ठीक है। तो इसके लिए हम कोई भी टाइम पीरियड नहीं बता के चल सकते कि ये एक साल का है, दो साल का है, कितने साल का है, जबकि इनका टाइम पीरियड हम सबको पता है कि ये एक साल के अंदर तक के हैं, ठीक है। तो ऑप्शन टू जो है वो हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, in a business net assets on January first, यानी कि जनवरी फर्स्ट पर एक बिजनेस के अंदर जो नेट असेट्स थी वो छः हज़ार रुपये की थी और थर्टी फर्स्ट जनवरी पर वो उन rupees seventy five seven thousand five hundred की थी, ठीक है, दो थी। If he the withdrawals of the owner during January are rupees one thousand, अब वो जनवरी के टाइम पीरियड के अंदर वो एक हज़ार रुपये निकाल लेता है अगर कोई उस कंपनी का ओनर, तो नेट इनकम जनवरी की क्या होगी, ठीक है। तो आप देखिए ऐसे निकाल के चलिए, थर्टी फर्स्ट जैन को उसके पास कितनी संपत्ति थी? सात हजार पाँच सौ। कितनी असेट थी? सात हजार पाँच सौ की। उसने विड्रॉल की एक हजार, तो विड्रॉल हमेशा ऐड होते हैं, तो एक हजार आपने ऐड कर दिए। कितने हो गए ये हमारे? आठ हजार पाँच सौ हो गए। ठीक है, अब यहाँ पर ये क्या बोल रहा है, और एक जनवरी को उसकी कितनी थी असेट्स जो थी, यानी कि जो ओपनिंग थी वो थी हमारी छः हज़ार रुपये की, तो इसको आपको माइनस करना पड़ेगा। अब छः हज़ार आप इसमें से माइनस कर दीजिए तो आपको कितना बचा? दो हज़ार पाँच सौ। तो ये दो हज़ार पाँच सौ जो है जनवरी माह की जो है वो शुद्ध आय होगी, क्योंकि छः हज़ार तो पहले का ऐड था तो हमें माइनस करना पड़ा, और एक हज़ार उसने निकाल लिया, निकाला किसमें से? इसी में से निकाला होगा, इसलिए वो एक हज़ार ऐड करा है। लास्ट रिमेनिंग जो बचे दो हज़ार पाँच सौ, दो हज़ार पाँच सौ उसकी नेट इनकम है। तो यहाँ पे ऑप्शन टू जो है वो हमारा राइट आंसर हो जाएगा। I hope ये क्वेश्चन आपको क्लियर हुआ होगा। इसी तरह के छोटे क्वेश्चंस आते हैं, ज़्यादा लंबे क्वेश्चंस इसमें नहीं पूछे जाते जिसमें आपकी लंबी कैलकुलेशन हो। नेक्स्ट है कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट. अब आपको ये स्टेटमेंट बताने हैं कि यहाँ पे जो रीजन है वो सही है या नहीं। Accounting is the language of business. जो अकाउंटिंग है क्या वो बिजनेस की लैंग्वेज है? रीजन है accounting provides all information needed by a businessman. यानी कि अकाउंटिंग जो है वो सारी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है जो कि एक बिजनेसमैन को चाहिए होती है। तो देखिए अकाउंटिंग प्रोवाइड कर रहा है, यानी कि वो उसकी लैंग्वेज है तभी तो वो उसको प्रोवाइड कर रहा है सारी इंफॉर्मेशन। तो यानी कि जो असर्शन है उसके अकॉर्डिंग रीजन जो है वो बिल्कुल हमारा करेक्ट है। और आप ऑप्शंस देख लीजिए, both A and R are true, R is the correct explanation of A, both A and R are true and R is the correct explanation of A, A is true but R is false and A is false but R is true. अब इसमें से आपको बताना है कौन सा आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो मैंने आपको क्या बताया कि अकाउंटिंग जो है वो बिजनेस के लैंग्वेज होती है, ये बिल्कुल सही है क्योंकि वो लैंग्वेज है तभी तो उस लैंग्वेज के थ्रू वो बता रहा है एक बिजनेसमैन को कि उसको क्या-क्या चाहिए या फिर कौन-कौन सी उसको इन्फॉर्मेशन चाहिए, वो उसको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहा है। इसलिए जो असर्शन है उसके अकॉर्डिंग जो रीजन दिया हुआ है बिल्कुल सही है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन वन जो है वो हमारा राइट आंसर हो जाएगा।
कंपनी अधिनियम कब लागू हुआ, यानी कि कंपनीज एक्ट जो है वो इनफोर्स में कब आया? 1932 में, 1956 में, 1972 में या 1916 में? तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी 1956। 1932, 1972 एंड 1962 हमारा रॉन्ग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सार्वजनिक कंपनी में सदस्यों की न्यूनतम संख्या कितनी होनी चाहिए? यानी कि यहाँ पर पूछा है कि जो पब्लिक कंपनी है उसमें मिनिमम मेंबर्स, जो वो मिनिमम नंबर जो है पर्सन की वो कितने होने चाहिए? 7, 2, 20 एंड 50। तो बताइए फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर?
इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, जो कि है सात। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक निजी कंपनी में सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी होनी चाहिए? तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको मैक्सिमम पूछी है मैम नंबर्स, तो मैक्सिमम नंबर्स हैं twenty, fifty, seven and indefinite. तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर याद रखना है कि कौन सी कंपनी है, ये प्राइवेट कंपनी है और प्राइवेट कंपनी में मैक्सिमम फिफ्टी परसेंट होने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समता अंशधारी होते हैं जिनको हम इंग्लिश में इक्विटी शेयर होल्डर भी बोलते हैं, तो इक्विटी शेयर होल्डर कौन से होते हैं? ये कस्टमर होते हैं कंपनी के, कंपनी के ओनर होते हैं, कंपनी के क्रेडिटर होते हैं या मैनेजर होते हैं। तो फ्रेंड्स बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है ये, तो इसका राइट आंसर है बी, ये कंपनी के स्वामी होते हैं। इनको कंपनी के अंदर जो भी मीटिंग्स होती हैं उसमें पार्टिसिपेट करने का राइट होता है, लेकिन अगर डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है तो इन शेयर होल्डर्स को डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट नहीं किया जाता। सबसे पहले प्रेफरेंस दी जाती है प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को, उसके बाद अगर कोई डिस्ट्रीब्यूशन डिविडेंड बचता है या कोई प्रॉफिट बचता है तब इनको डिविडेंड दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंश आवंटन खाता है यानी शेयर अलॉटमेंट अकाउंट किस तरह का खाता है? फ्रेंड्स आपने तीन तरह के अकाउंट पढ़े होंगे ट्वेल्थ में, जो थे पर्सनल अकाउंट यानी व्यक्तिगत खाता, एक्चुअल अकाउंट यानी वास्तविक जिसको हम रियल अकाउंट भी बोलते हैं, एंड थर्ड था हमारा नाम मात्र का खाता। तो उसके बेसिस पे आपको ये आंसर करना है। आपको पता होगा पर्सनल अकाउंट कौन से होते हैं। फ्रेंड्स पर्सनल अकाउंट वो वाले अकाउंट होते हैं जिसमें किसी पर्सन का या फिर किसी पर्सन को जो रिप्रेजेंट कर रहा है उसका अकाउंट आता है, जैसे कि सुधीर का खाता, सुशील का खाता, ये हो गए पर्सन के। और कुछ आर्टिफिशियल होते हैं जो कि पर्सन या फिर पर्सन के ग्रुप को क्रिएट करते हैं, जैसे कि कोई कंपनी हो गई, ठीक है, या फिर किसी भी तरह का कोई क्लब का अकाउंट है, किसी गवर्नमेंट ऑफिस का कोई अकाउंट है, तो वो हमारे पर्सनल अकाउंट कहलाते हैं। वास्तविक खाता यानी एक्चुअल या फिर रियल अकाउंट हमारे वो अकाउंट होते हैं जिनको हम टच कर सकते हैं, और कुछ ऐसे अकाउंट भी आते हैं इसके अंदर जिनको हम टच नहीं कर सकते। टच करने वाले होते हैं जैसे कि हमारे फिक्स असेट्स, और जिनको हम टच नहीं कर सकते वो आते हैं हमारे trademark, patents and goodwill. Next आता है हमारा नाम मात्र का खाता। नाम मात्र का खाता जिसको हम बोलते हैं fictitious nominal account. Nominal account हमारे वो अकाउंट होते हैं जो होते नहीं हैं लेकिन हम उनको क्रिएट कर देते हैं, जिनको हम फिक्टिशियस बोल सकते हैं। तो ये वास्तव में होते नहीं हैं लेकिन सौदों के स्वभाव को बताते हैं, जैसे कि वेजेस। अब वेजेस को हम कोई वेजेस हम जिसको टच नहीं कर सकते या फिर इस वेजेस को हम देख भी नहीं पाएंगे, ठीक है, लेकिन हमने क्या किया यहाँ पे क्रिएट कर दिया है वेजेस अकाउंट। मजदूरी खाता, बीमा खाता, तो ये सारे अकाउंट जो हैं हमारे, ये हमारे नॉमिनल अकाउंट है। तो बताइए फ्रेंड्स इसके बेसिस पे अंश आवंटन खाता आपको क्या लगता है? तो इसका राइट आंसर है ए, जो कि है व्यक्तिगत खाता। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम मूव करते हैं। जब अंशों का हरण किया जाता है तो अंश पूंजी खाता नाम किया जाता है, यानी जब शेयर्स फॉरफिट किए जाते हैं तो शेयर कैपिटल अकाउंट क्या होता है?
यो भी याचना की बकाया रकम से क्रेडिट या डेबिट किया जाता है, याचित रकम से यानी कॉल्ड अप कैपिटल से उसमें एंट्री होगी, पेड अप कैपिटल से उसमें एंट्री होगी, या अंशों के मूल्य से यानी जो शेयर का जो टोटल प्राइस है उससे होगी वो एंट्री। तो बताइए फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी। जब हम अंशों को हरण करते हैं तो अंश पूंजी खाता हमारा जितनी भी कॉल्ड अप कैपिटल है यानी जो हमने मांग ली है उससे हमारा ये खाता आ, किया जाता है डेबिट। नेक्स्ट है, हरण किए गए अंशों के पुनर्निर्गमन पर पूंजी दी गई छूट को क्रेडिट किया जाता है। तो बताइए किस खाते से उसको डेबिट किया, क्रेडिट किया जाता है? शेयर डिस्काउंट अकाउंट से, शेयर फॉरफिचेड अकाउंट से, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से, या नन ऑफ द अबव। तो फ्रेंड्स का राइट आंसर है बी। जब भी हम शेयर को पुनर्निर्गमन करते हैं तो जो भी हमारा, जब हम जो भी छूट देते हैं तो उससे हमारा शेयर फॉरफिचेड अकाउंट जो है वो क्रेडिट करते हैं हम वहाँ। नेक्स्ट है, ऋण पत्रों को सहायक प्रतिभूति के रूप में निर्गमन पर डेबिट किया जाएगा। यानी कोई भी ऐसे डिवेंचर्स हैं जिसको सब्सिडी सिक्योरिटी के रूप में इश्यू किया गया है तो उसको डेबिट किससे किया जाएगा? डिवेंचर अकाउंट से, बैंक अकाउंट से, डिवेंचर सस्पेंड, सस्पेंस अकाउंट से, या नन ऑफ द अबव। तो बताइए फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, जो कि है डिवेंचर सस्पेंस अकाउंट। उसको डिवेंचर सस्पेंड अकाउंट से वहां पे डेबिट किया जाएगा क्योंकि वो सब्सिडी सहायक प्रतिभूति है उसकी, हमें अभी नहीं पता कि आगे जाके हम इसे किस में कन्वर्ट करेंगे, तो एक तरह से ये हमारे लिए सस्पेंस की तरह है, तो इसको हम डिवेंचर सस्पेंस अकाउंट से डेबिट करते हैं। नेक्स्ट है, ऋण पत्रों का शोधन किया जाता है। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको प्राइस का वो बताना है कि प्राइस का जो मेथड है वो किस तरह से होगा रिडीम, एट पार पर, एट प्रीमियम पर, बाय कन्वर्टिंग इन शेयर, या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो किस पे उसको रिडीम किया जाता है, यानी जब हम उसको पे ऑफ करते हैं तो किस पे किया जाएगा। तो फ्रेंड्स का राइट आंसर है डी, इनमें से किसी पर भी हम पे ऑफ कर सकते हैं। जब हम डिवेंचर को रिडीम करते हैं तो एट पार पे कर सकते हैं, एट प्रीमियम पे कर सकते हैं, या फिर अगर हम चाहें तो उसको शेयर में कन्वर्ट कर सकते हैं। ये डिपेंड करता है शेयर होल्डर्स पर कि वो किस में करवाना चाहता है। ये आपस म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग पे होता है, कंपनी और शेयर होल्डर्स में, वो sorry company and debenture holders में इतनी अंडरस्टैंडिंग है, कंपनी ने बोला कि आप इसको शेयर को कन्वर्ट करा लो तो वहां भी हो सकता है। नेक्स्ट है, ऋण पत्रों का शोधन होता है यानी डिवेंचर रिडीम्ड एट। फ्रेंड्स यहाँ इस क्वेश्चन का मतलब है कि यहाँ पे आपको मेथड बताना है कि किस किस तरह से रिडीम हो सकता है। ए कैश में, B by issuing new debentures, C by issuing equity shares, या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो बताइए फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर।
इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, जो कि है इनमें से सभी। अगर किसी भी डिवेंचर को रिडीम करवाना है तो कैश में भी हो सकता है, या फिर आप न्यू डिवेंचर इश्यू कर सकते हैं उसके बिहाफ पर, या फिर आप उसके बिहाफ पर इक्विटी शेयर्स को भी इश्यू कर सकते हैं। सेम वही प्रोसेस हो गया ये कि आप कन्वर्ट करा सकते हैं इक्विटी शेयर में। तो फ्रेंड्स राइट आंसर है डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऋण पत्रों के अधिमूल्य की राशि का उपयोग किया जाता है, यानी ऋण पत्रों पर कोई प्रीमियम की वैल्यू आती है तो उसका किस पर्पज से यूज किया जाएगा। First, to eliminate the capital loss, second, in order to eliminate past losses, third, to eliminate future losses, या डी नन ऑफ the is. तो बताइए फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। इसका जो राइट आंसर है वो है option A, to eliminate the capital loss, यानी कि पूंजीगत हानियों को समाप्त करने में ही हम ऋण पत्रों के अधिमूल्य की राशि का उपयोग करेंगे, क्योंकि ये जो हमारे पास अधिमूल्य की राशि होती है ये हमेशा उन चीज़ों में यूज की जाती है जो कि हमें लॉन्ग टाइम तक बेनिफिट करेंगे, या फिर लॉन्ग टाइम जिसका, जिसकी हानियों का असर हमारे बिजनेस पे बहुत ज़्यादा पड़ेगा। पूंजीगत हानियों का जो असर होता है हमारे बिजनेस पे बहुत बड़ा इफेक्ट पड़ता है, तो हम उसको राइट ऑफ करने के लिए, उसको एलिमिनेट करने के लिए इस राशि का यूज करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, कौन सा संचय आर्थिक चिट्ठी में नहीं दिखाया जाता है? A capital reserve, B secret reserve, C है, बी सीक्रेट रिजर्व, सी है हमारा रेवेन्यू रिजर्व एंड डी है हमारा शेयर प्रीमियम। बताइए फ्रेंड्स कौन सा रिजर्व है जो कि हमारे चिट्ठी में नहीं दिखाया जाता है? तो फ्रेंड्स नाम से ही इंडिकेट हो रहा है गुप्त संचय यानी सीक्रेट रिजर्व। सीक्रेट रिजर्व जो होता है ये एक हिडन होता है, इसको शो नहीं किया जाता है कंपनी में, लेकिन ये क्रिएट किया जाता है, तो इसको हम चिट्ठे में नहीं दिखाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामान्य संचय, पूंजी संचय आदि को चिट्ठे के दायित्व पक्ष में किस शीर्षक में दिखाया जाता है? तो यहाँ पर आपको बताना है कि किस हेड में उसे दिखाया जाएगा। ऑप्शंस हैं share capital, reserves and provisions, current liabilities and secured loan. तो बताइए friends, general reserve and capital reserve जो है वो हम कहाँ पे शो करते हैं? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है फ्रेंड्स। रिजर्व आ रहा है इंडिकेशन, यानी कि हम इसको रिजर्व एंड प्रोविजंस हेड में इंडिकेट करते हैं, उसको शो करते हैं। हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, तलपट में दिखाए गए प्रारंभिक व्यय को अंतिम खाते बनाते समय दिखाया जाता है, यानी प्रारंभिक व्यय को अगर तलपट में वो शो किए गए हैं तो अंतिम खाते में वो हम कहाँ दिखाएंगे? ए ट्रेडिंग अकाउंट में, B profit and loss account में, C liability side of the balance sheet and D asset side of the balance sheet. तो बताइए फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर है डी, चिट्ठे के दायित्व संपत्ति पक्ष में। फ्रेंड्स जो प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस होते हैं ये हमें लॉन्ग टाइम तक हमें क्या करेंगे, बेनिफिट देंगे, ये हम एक असेट्स की तरह यूज करते हैं, तो इसको हम बैलेंस शीट में दिखाते हैं असेट साइड में। नेक्स्ट है, अवास्तविक संपत्तियों में सम्मिलित किया जाता है।
फ्रेंड्स, जो 14 जो क्वेश्चन था उसका मेन रीजन, अ, एसेट साइड में दिखाने का यह भी है कि जो प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस होते हैं हम एक बार में उसको पी एंड एल में नहीं डाल सकते, क्योंकि वो एक बहुत लार्ज अमाउंट में होते हैं। अगर हमने एक बार में पी एंड एल में डाल दिया तो वहाँ पर जो हमारा बैलेंस शीट का जो प्रॉफिट आ रहा होगा या फिर जो हमारे, अ, पूरी फाइनेंशियल ईयर की जो पोजीशन है वो बहुत, अ, गड़बड़ा जाएगी। तो हम एक बार में उसको नहीं डाल सकते, हम धीरे-धीरे उसको राइट ऑफ करते हैं। तो इसको हम एक तरह से एसेट साइड में सिक्योर करके रखते हैं और धीरे-धीरे हर साल हम थोड़ा-थोड़ा अमाउंट उसमें से निकाल के पी एंड एल में ट्रांसफर करते रहते हैं, इसलिए इसको हम एसेट साइड में शो करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अवास्तविक संपत्ति में सम्मिलित किया जाता है यानी नॉमिनल असेट्स इंक्लूड की जाती हैं। ए प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस में, अंडरराइटिंग कमीशन में, सी डेवलपमेंट एक्सपेंसेस में या डी उपरोक्त सभी। तो बताइए फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। ये आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है डी उपरोक्त सभी। फ्रेंड्स, अ, ये सारे हाइड आप जानते होंगे। प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस अभी मैंने आपको बताया कि ये एक लार्ज अमाउंट में होते हैं, जैसे कि प्रोस्पेक्टस इश्यू करवाना, किसी, अ, बड़े एडवर्टाइजमेंट को करवाना, या फिर जब हम बिजनेस स्टैब्लिश करते हैं तो बिजनेस स्टैब्लिश करते टाइम, अ, जब हम बहुत लार्ज एक्सपेंस करते हैं, जैसे कि हमने बिल्डिंग ली है, स्टैब्लिश करवाई है उसे, या फिर हमने किसी भी तरह का कोई बहुत बड़ा एडवर्टाइजमेंट करवाया है अपनी कंपनी का, तो ये प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस सारे वहाँ पे इंक्लूड किए जाते हैं। अंडरराइटिंग कमीशन वो कमीशन होते हैं जो अंडरराइटर्स को दिए जाते हैं। अंडरराइटर्स वो पर्सन होते हैं, ये एक इंडिविजुअल, एक कंपनी, एक बैंक, कोई भी हो सकता है, एक ग्रुप ऑफ पर्सन भी हो सकता है अंडरराइटर। ये एक तरह से, अ, ये प्रॉमिस करता है कंपनी को, या फिर ये इस तरह की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता है कि अगर, अ, वो कंपनी अपने इश्यू करती है शेयर को और वो 90% अगर पब्लिक उनको नहीं परचेस करती है तो जितने भी जो रिमेनिंग शेयर्स होंगे वो अंडरराइटर्स उसको परचेस कर लेंगे। तो एक रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता है अपने ऊपर कि अगर आपके पूरे मार्केट में वो सेल नहीं हुए तो उनको हम परचेस कर लेंगे। तो इस बिहाफ पर जब उनको इस तरह का एक कमीशन दिया जाता है कंपनी की तरफ से अंडरराइटर्स को, उसको बोलते हैं हम अंडरराइटिंग कमीशन। नेक्स्ट है डेवलपमेंट एक्सपेंस। अगर हमने अपने बिजनेस में किसी भी तरह का कोई डेवलपमेंट करवाया है किसी प्रोडक्शन से रिलेटेड, या फिर वो, अ, एक्स वाई जेड कुछ भी हो सकता है, अगर वो डेवलपमेंट से रिलेटेड है तो वो एक्सपेंसेस हमारे डेवलपमेंट एक्सपेंसेस कहलाते हैं। तो ये सारे नॉमिनल असेट्स में इंक्लूड होते हैं। ठीक।
Four points which is not an economic activity, यानी कि इन चार पॉइंट में से आपको ये बताना है कौन सी इकोनॉमिक एक्टिविटी नहीं है। हिंदी वाले क्वेश्चंस यहाँ पर है, चार बिंदुओं में से एक आर्थिक गतिविधि नहीं है, ये बतानी है, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको ये पता होगा इकोनॉमिक एक्टिविटी क्या होती है और नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी क्या होती है। देखिए इकोनॉमिक एक्टिविटी वो एक्टिविटी होती है जिसके अंदर मॉनेटरी एस्पेक्ट को कवर किया जाता है, और नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी वो होती है जिसके अंदर मॉनेटरी एस्पेक्ट यानी कि मनी जिसमें इंक्लूड नहीं होती है, यानी कि जो भी ट्रांजेक्शन है वो मनी से बात, मनी के बारे में उसमें बात नहीं की जाएगी, ठीक है। तो देखिए ऑप्शंस प्रोडक्शन है, सोशल सर्विस है, professional and trading in goods है।
तो आप इजीली बता सकते हैं। देखिए प्रोडक्शन में भी मनी की बात होगी, ठीक है, प्रोफेशनल में भी मनी की बात होगी, क्योंकि कोई भी अपनी प्रोफेशनल, अ, सर्विस देगा तो वहाँ पर वो उसके बदले में क्या लेगा, आपसे मनी लेगा। ट्रेडिंग इन गुड्स, जब हम गुड्स में ट्रेड करेंगे तब भी हमारे यहाँ पे मनी की बात की जाएगी। अब क्या बचा हमारा सोशल सर्विस, तो फ्रेंड्स नाम से ही है कि यहाँ पे सर्विस की जा रही है तो यहाँ पे मनी की बात नहीं है, इसलिए यहाँ पे नॉट बात की गई है, नॉट इकोनॉमिक एक्टिविटी, इसलिए ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। बहुत सिंपल था, आई होप सबका यहाँ पे आंसर क्लियर होगा। नेक्स्ट है which option is not a, business activity. अब आपको बताना है इसमें से कौन सा ऑप्शन जो है वो बिजनेस एक्टिविटी का नहीं है। ऑप्शन है production of goods, transportation, exchange of goods या फिर work in a factory for wages. तो देखिए यहाँ पे बिजनेस एक्टिविटी की बात करें तो, अ, प्रोडक्शन ये हमारा क्या है, अ, बिजनेस एक्टिविटी है, ट्रांसपोर्टेशन बिजनेस एक्टिविटी है, exchange of goods business activity है। अब यहाँ पे कौन सी बिजनेस एक्टिविटी नहीं है तो वो है ये work in a factory for wages, ठीक है, ये बिजनेस एक्टिविटी नहीं है, इसलिए ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं which of the following is the characteristic of a business. अब इसमें से कौन सी बिजनेस की करेक्टरिस्टिक है आपको ये बतानी है, प्रोडक्शन, एक्सचेंज ऑफ और सेल, रिस्क एलिमेंट और ऑल ऑफ द अबव। तो फ्रेंड्स आपने, अ, करेक्टरिस्टिक अगर बिजनेस की पढ़ी है या फिर आपको मीनिंग में बताया तो आप इजीली बता सकते हैं। बिजनेस के, अ, एक्टिविटीज़ में आता है प्रोडक्शन की बात की जाती है, एक्सचेंज और सेल की बात की जाती है, प्रॉफिट मेकिंग की बात की जाती है, अ, ठीक है, और रिस्क एलिमेंट की बात की जाती है। बिजनेस के लिए रिस्क एलिमेंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि बिजनेस, अ, स्टार्ट ही रिस्क से होता है, क्योंकि हमें नहीं पता होता हम जो भी बिजनेस सेटअप कर रहे हैं उसमें कितना प्रॉफिट होगा कितना लॉस होगा, तो रिस्क एलिमेंट को लेकर ही उसको स्टार्ट किया जाता है, इसलिए यहाँ पे ऑल ऑफ द अबव ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ये सारे ही एलिमेंट हमारे बिजनेस करेक्टरिस्टिक में आते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, oil refinery and sugar mill are classified under which industry. तो आपको इंडस्ट्री बतानी है, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्टरी या फिर नन ऑफ द अबव। तो फ्रेंड्स प्राइमरी इंडस्ट्री वो इंडस्ट्री होती है जो डायरेक्ट प्रोडक्ट को बनाती है, मतलब उसमें लेयर्स नहीं होती हैं, डायरेक्ट वो आती है, जैसे कि एग्रीकल्चर प्रोडक्ट हमारे प्राइमरी इंडस्ट्री का पार्ट होते हैं। अब यहाँ पे oil refinery and sugar mill की बात की गई है तो फ्रेंड्स ये प्राइमरी नहीं है, इसमें क्या होता है जो हमारे शुगर केन होते हैं उससे शुगर बनाई जाती है, ठीक है। तो यानी क्या हो गया, सेकंड प्रोसेस हो गई, सेकंड पार्ट हो गया, इसलिए ये सेकेंडरी इंडस्ट्री का पार्ट होती है। अब नीचे यहाँ पे थर्ड पॉइंट दे रखा है टर्टेरी। तो फ्रेंड्स टर्टेरी का अगर हम यहाँ पे मीनिंग आपको बताएं तो टर्टेरी का मतलब होता है जब हम किसी को अपनी सर्विस प्रोवाइड करते हैं, ठीक है, वो सारी इंडस्ट्री हमारी टर्टेरी में आते हैं, जैसे कि तृतीयक हो गया। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन टू जो है माध्यमिक, वो इसका राइट आंसर हो जाएगा, सेकेंडरी इंडस्ट्री का ये पार्ट है। नेक्स्ट आते हैं Identify the activity which does not support trade. अब हमें वो एक्टिविटी आइडेंटिफाई करनी है जो कि ट्रेड को सपोर्ट नहीं करती है। बैंकिंग, वेयर हाउसिंग, इंश्योरेंस और माइनिंग। तो फ्रेंड्स आपने ट्रेड और एड्स टू ट्रेड के बारे में पढ़ा होगा, तो एड्स टू ट्रेड यानी कि जो ट्रेड को सपोर्ट करते हैं। तो देखिए उसमें था बैंकिंग था, वेयर हाउस था, इंश्योरेंस था और साथ ही साथ उसमें और भी बहुत सारी फैसिलिटीज़ थी जैसे कि ट्रांसपोर्टेशन हो गया। ये सारी क्या है, हमें ट्रेड को करने में हमें हेल्प करती हैं, लेकिन माइनिंग हमारी कहीं भी हेल्प नहीं करती, इसलिए ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आते हैं कि इसकी नहीं थी हिंदी, सॉरी, लेकिन आपको बहुत सिंपल था, आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। In which occupation people get salary और wages in return for their world, यानी कि ऐसी कौन सा ऑक्यूपेशन है जिसमें हमारी जो सैलरी और वेजेस है वो हमारे दी जाती है और उसके लिए क्या वर्ड यूज़ किया जाता है, एम्प्लॉयमेंट, बिजनेस, प्रोफेशन या फिर नन ऑफ द अबव। तो फ्रेंड्स सैलरी और वेजेस हम यूज़ करते हैं एम्प्लॉयमेंट में, ठीक है, ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। बिजनेस में हम प्रॉफिट एंड लॉस की इन टर्म यूज़ करते हैं और प्रोफेशन में बात की जाती है चार्जेस, क्या सर्विस चार्जेस हैं, ठीक है, फीस क्या है, इन वर्ड्स की यूज़ करते हैं, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which item does not cause any business risk. अब इसमें से कौन सा आइटम जो है बिजनेस रिस्क का पार्ट नहीं है। Breakdown of machinery, efficient management, rights या फिर चेंजिंग गवर्नमेंट पॉलिसी। तो फ्रेंड्स देखिए ब्रेकडाउन ऑफ मशीनरी होती है तो वो बिजनेस का ही पार्ट है क्योंकि वो बिजनेस को ही बियर करना है। एफिशिएंट मैनेजमेंट भी बिजनेस रिस्क का ही पार्ट होता है, राइट्स भी बिजनेस रिस्क का पार्ट होता है। जबकि अगर यहाँ पे बात करें चेंजिंग गवर्नमेंट पॉलिसी की तो ये बिजनेस रिस्क ना होकर ये पॉलिटिकल रिस्क है, ठीक है, तो ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है in which business the support service activities are categorise. अब किस बिजनेस के अंदर जो हमारी सपोर्ट सर्विस एक्टिविटीज़ हैं वो कैटेगराइज की जाती हैं, commercial industries, primary industries, secondary industries या फिर टर्टरी। तो फ्रेंड्स अभी मैंने आपको ऊपर समझाया था तो आप इजीली इसको बता सकते हैं। जो हमारी सपोर्ट सर्विसेज होती हैं वो हमारी किसका पार्ट होती हैं, सपोर्ट सर्विस हमारी हमेशा पार्ट होंगी यहाँ पर टर्टरी सर्विसेज का, क्योंकि यहाँ पे सर्विस की बात करें, जबकि सेकेंडरी में हमारी जो जिसमें ज़्यादा प्रोसेसिंग होती है, जैसे कि हमारे पेट्-, पेट्रोल हो गया या फिर हमारे माइनिंग हो गई, इस तरह की चीज़ें जो होती हैं वो हमारी सेकेंडरी में आती हैं। प्राइमरी प्रोडक्ट जैसे कि एग्रीकल्चर डायरेक्ट प्रोडक्ट आता है, ठीक है, और कॉमर्शियल इंडस्ट्रीज़ हमारी वो इंडस्ट्रीज़ होती हैं जिसमें हम कॉमर्शियल प्रोडक्ट की डिलीवरी करते हैं या फिर उनका ट्रांजेक्शन्स करते हैं, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, in business why it is essential to make a profit. अब बिजनेस में बिजनेस, अ, प्रॉफिट बनाना क्यों जरूरी होता है? It provides a return to investor, या फिर it provides funds for future extension, it increase the reputation of a company, या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो फ्रेंड्स प्रॉफिट हम, हम इसलिए भी, अ, अर्न करते हैं या फिर कमाते हैं बिजनेस के अंदर कि ये इन्वेस्टर को रिटर्न देने में हमारी हेल्प करता है, क्योंकि उसी से इन्वेस्टर को रिटर्न दिया जाता है। सेकेंड ऑप्शन है provide funds for future extension. अगर हमें अपने बिजनेस को एक्सपेंड करना है, कहीं और ब्रांच ओपन करनी है, कोई बिजनेस में हमें प्लांट लगाना है, ये सब एक्सटेंशन के लिए भी हमें प्रॉफिट की ज़रूरत होती है, क्योंकि अगर हमारे पास इनफ प्रॉफिट नहीं होगा तो अपने बिजनेस में हम इन्वेस्ट कहाँ से करेंगे, फिर हमें फर्दर लोन लेना पड़ेगा, वो भी हमारे लिए एक रिस्क का पार्ट हो जाएगा। थर्ड है it increase the reputation of a company. ये कंपनी की रेपुटेशन, ऑफकोर्स अगर किसी कंपनी का, अ, प्रॉफिट जो है वो, अ, इंक्रीज हो रहा है, अ, डे बाय डे या फिर हम ईयर बाय ईयर कहें वो इंक्रीज हो रहा है, तो ये रेपुटेशन इंक्रीज करेगा। उससे ये होगा इन्वेस्टर के माइंड में कि हाँ इस कंपनी का, अ, प्रॉफिट बहुत अच्छा जाता है, हमें इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है which of the following is a false statement. अब इसमें से कौन सा फॉल्स स्टेटमेंट है हमें ये बताना है। The scope of commerce is narrow than business, commerce includes trade and auxiliary to trade. Third है foreign trade is purchase and sale by the traders of the same country. And fourth है traders serve as a link between producers and consumers. तो यहाँ पे याद रखिए फॉल्स की बात की गई है, तो देखिए फॉल्स यहाँ पर होगा ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि यहाँ पे बात करें foreign trade is purchase and sales by the traders of the same country, जबकि ऐसी बात नहीं है, ये सेम कंट्री में ट्रेड इसका नहीं किया जाता है, इसलिए यहाँ पर, अ, ऑप्शन सी हमारा फॉल्स स्टेटमेंट है। नेक्स्ट है which of the following is not a management function, planning, staffing, cooperating या फिर कंट्रोलिंग। तो फ्रेंड्स आपको मैनेजरियल फंक्शंस पूरे याद होंगे, देखिए कौन कौन से होते हैं, आप इनको याद कर लीजिए। पोस्ट कॉर्ब, ठीक है, ये हमारे पोस्ट कॉर्ब है, यानी कि planning, organising, staffing, directing, C O यानी कंट्रोल, आर से होता है रिपोर्टिंग एंड बी से होता है बजटिंग। तो देखिए यहाँ पर क्या नहीं है, यहाँ पे कोऑपरेटिंग नहीं है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये सारी चीज़ें पता होंगी तो आप, अ, एम सी क्यूज ईजिली कर सकते हैं, ठीक है, इसलिए थोड़ा आप, अ, थ्योरी पर भी, अ, फोकस करिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, देखिए पहले आप हिंदी में देख लीजिए, इस इंग्लिश में देख लीजिए इस क्वेश्चन को। Policy formulation comes under which role? Top level managers, middle level managers, operating management या फिर ऑल ऑफ द अबव। यानी कि जो पॉलिसी फॉर्मुलेशन होता है वो किसका पार्ट होता है। तो यहाँ पर आपने ये ऑप्शंस देख लिए हैं, अब एक बार आप इस क्वेश्चंस को हिंदी में भी देख लीजिए। तो फ्रेंड्स पॉलिसी फॉर्मेशन का पार्ट जो होता है वो हमारा टॉप लेवल का काम होता है, और उस पॉलिसी फॉर्मेशन को किस तरह से एग्जीक्यूट करना है, अ, और करवाना है ये मिडिल लेवल का काम होता है, और उसको किस तरह से, अ, अगर हम कहें कि बॉटम पर उसका काम करना है वो हमारा लोअर लेवल का काम होगा, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन ए जो है वो हमारा राइट आंसर हो जाएगा। I hope यहाँ पे आंसर आपको क्लियर होगा, ठीक है। तो ये शीर्ष स्तर के प्रबंधक यानी टॉप लेवल मैनेजमेंट का काम है।
नेक्स्ट है मैनेजमेंट is defined as. अब मैनेजमेंट हमारा किस तरह से डिफाइन किया जाता है, ये बहुत सिंपल है, मुझे समझाने की जरूरत नहीं है, आप लोगों को सबको पता होगा। इसका जो आंसर है वो होगा C, both art and science, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the below mention item does not follow the scalar chain. अब इसमें से कौन सा स्केलर चेन को फॉलो नहीं करता है? तो functional, divisional, formal and informal. तो देख फंक्शनल जो होता है वो फंक्शन के बेसिस पे काम करता है, डिविजनल हमारा डिवीजन के बेसिस पे काम करता है, जिस हिसाब से हमने अपने बिजनेस का डिवीजन किया है, और फॉर्मल हमारा फॉर्मली वर्क करता है। जबकि यहाँ पे स्केलर चेन जो नहीं फॉलो करता है वो है ऑप्शन डी, राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। तो following statement from which scholar, यानी कि ऐसा कौन सा स्कॉलर है जिसने कहा था कि book keeping is the foundation on which the structure of the present trade is held, यानी कि बुक कीपिंग वह नींव है जिस पर वर्तमान व्यापार का ढांचा ठहरा हुआ है, ये किसने कहा था? ऑप्शंस हैं बीजी बीकरी, मेनहार, ओल्ड कैसल या फिर नन ऑफ दीज। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, जो कि है बीजी बीकरी। बीजी बीकरी ने कहा था और फ्रेंड्स ये फेमस स्टेटमेंट है, तो आप इसको याद रखिएगा, हो सकता है कि यही स्टेटमेंट से आ-, ये आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है who is suppose to start book keeping, यानी कि जो बुक कीपिंग है उसको किसने स्टार्ट किया था या उसका प्रारंभकर्ता कौन था? ऑप्शंस हैं बीजी बीकरी, लुकस पैसियोली, ओल्ड कैसल या फिर मैना। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको पता होगा जो बुक कीपिंग का जो कॉन्सेप्ट है वो दिया था ल्यूकस पैसियोली ने, ठीक है। ल्यूकस पैसियोली के बारे में एग्जाम में बहुत पूछा जाता है, तो इसका थोड़ा सा आप पढ़ लीजिएगा, कौन थे ये, कहाँ इनका बर्थ था और कौन सी बुक लिखी थी, इन सब चीज़ के बारे में, ठीक है। तो ऑप्शन टू यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, what is the name of the method of accounting according to the certain rules of books of accounts, यानी कि, अ, जो हमारे अकाउंटिंग, अ, के बेसिस पर जब हम रिकॉर्ड करते हैं तो उस बुक्स को क्या कहते हैं? अंकेक्षक यानी कि ऑडिट, बुक कीपिंग, अकाउंटिंग या फिर नन ऑफ दीज। तो जब हम अपने सारे अकाउंट्स रिकॉर्ड करते हैं तो उससे कहा जाता है बुक कीपिंग यानी कि पुस्तपालन। ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, What, uh, what name is given to the method of, uh, third of accounting, uh, and classifying the model form of deals and events, uh, events of financial nature and making subtitle, यानी कि जो भी हम, uh, अपने लेखे करते हैं या वित्तीय सौदों का जो भी हम रिकॉर्ड करते हैं उनकी जो, uh, विधि होती है उस विधि को क्या कहा जाता है? बुक कीपिंग, ऑडिटिंग, ऑडिट या फिर अकाउंटिंग वर्क या कॉस्ट अकाउंटिंग। तो फ्रेंड्स उसको कहा जाता है अकाउंटिंग वर्क यानी कि लेखा कर्म। ऑप्शन थ्री यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बुक कीपिंग मीन्स। अब बुक कीपिंग क्या है यानी कि पुस्तपालन का अर्थ, बुक कीपिंग बुक्स यानी कि बुक्स को रखना, कीपिंग बुक्स इन ऑफिस या फिर keeping business accounts in books या फिर नन ऑफ दीज। तो बुक कीपिंग का यहाँ पे राइट आंसर होगा। इसका मतलब होता है जो भी हमारे, अ, बिजनेस से रिलेटेड रिकॉर्ड्स हैं उनको बुक में रखना। तो ऑप्शन थ्री यहाँ पे हमारा राइट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, what was the name of the father of double accounting system? जो डबल अकाउंटिंग सिस्टम है उसके फादर का क्या नाम है? Lucas Pacioli, Henri Fayol, Adam Smith या फिर हेनरी फ्योल। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अगर हम बात करें डबल अकाउंटिंग सिस्टम की तो इसके फादर कहे जाते हैं हमारे, आप बताइए, आप, आपको इसका आंसर पता होना चाहिए, बहुत सिंपल है, इसके फादर कहे जाते हैं ल्यूकस पैसियोली, ठीक है, इनके बारे में बहुत पूछा जाता है एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what was the name of the book written by Lucas Pacioli? Lucas Pacioli द्वारा जो बुक लिखी गई थी उसका क्या नाम है? यानी कि economics, accounting elements, the computerist scriptures या फिर नन ऑफ these. तो देखिए यहाँ पर बुक भी आ गई, मैंने अभी आपको बताया था कि बुक के बारे में बहुत पूछा जाता है, तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री, जो कि है द कंप्यूटरिस्ट स्क्रिप्चर्स, ये लुकस पैसियोली द्वारा लिखी हुई पुस्तक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in double accounting system each transaction had its form, यानी डबल अकाउंटिंग सिस्टम में जो ट्रांजेक्शन्स होते हैं वो कितनी तरह के होते हैं, एक, दो, तीन या चार। तो आप सबको पता है डबल अकाउंटिंग सिस्टम के अंदर जब हम एंट्री करते हैं तो उसमें जो रिकॉर्ड किए जाते हैं ट्रांजेक्शन्स वो दो तरह से किए जाते हैं, ठीक है, यानी कि सभी ट्रांजेक्शन्स का डेबिट होता है और क्रेडिट भी होता है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन टू हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, is called the first step of accounting. अब अकाउंटिंग का फर्स्ट स्टेप क्या कहा जाता है आपको ये बताना है। ऑप्शंस हैं जर्नल, लेजर, फाइनल अकाउंट या फिर ट्रायल बैलेंस। ये भी अगेन सिंपल क्वेश्चन है, आपको इसका आंसर पता होगा। जब हम अकाउंटिंग करते हैं तो फर्स्ट स्टेप आता है हमारा जर्नल और इसमें हमारा लास्ट स्टेप होता है फाइनल अकाउंट, ठीक है। तो ये फर्स्ट एंड लास्ट स्टेप दोनों याद रखिएगा। तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा जर्नल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the name of the amount from which the question is, uh, sorry, from which the business is started, यानी कि उस, uh, जब हम अपने बिजनेस को स्टार्ट करते हैं जिस अमाउंट से, तो वो अमाउंट क्या कहलाता है, कैश, कैपिटल, असेट्स या फिर नन ऑफ these. तो फ्रेंड्स यहाँ पर अगर हम किसी भी, अ, जो भी राशि हम अपने बिजनेस में लगाते हैं तो, अ, बिजनेस में लगाई हुई राशि हमारी कैपिटल कहलाती है। कहते हैं ना कि हमने अपनी इत-, इतनी कैपिटल से बिजनेस स्टार्ट किया है, फिर उसमें, अ, सब डिवाइडेशन होता है उसका, जैसे कि authorised capital, paid up capital, वो अलग फॉर्मेट है। लेकिन जब हम बिजनेस को स्टार्ट करते हैं तो हम, अ, जो भी उसमें मनी इन्वेस्ट करते हैं वो हमारी कैपिटल कहलाती है। तो ऑप्शन टू यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं फ्रेंड्स। आई होप ये सारे आप इजीली कर सकते हैं क्योंकि ये बहुत ही सिंपल हैं, बेसिक हैं और, अ, आपके एंट्रेंस एग्जाम में बेसिक नॉलेज भी आपकी जज की जाती है। नेक्स्ट है, where was the father of the accounting system Lucas Pacioli born, यानी कि जो ल्यूकस पैसियोली अकाउंटिंग, अ, के फादर हैं डबल अकाउंटिंग सिस्टम के, तो ये कहाँ पे बॉर्न या फिर कहाँ पर इनका जन्म हुआ था? इटली, फ्रांस, अमेरिका या ब्रिटेन। इनके बारे में बहुत पूछा जाता है फ्रेंड्स, तो इनके बारे में आप अच्छे से याद रखिए। इनका जन्म हुआ था इटली में, ये इटली के निवासी थे, ठीक है। तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the discount giving to increase sale, यानी कि अपनी सेल को इंक्रीज करने के लिए किस तरह का डिस्काउंट दिया जाता है। Trade discount, cash discount, discount received या फिर नन ऑफ these. तो इन जब हम अपनी सेल को इंक्रीज करते हैं तो उसके समय जो हमें डिस्काउंट देते हैं वो देते हैं हम ट्रेड डिस्काउंट। तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। इसका मेन पर्पस ही होता है डिस्काउंट देना, और यहाँ पे एक जो कैश वो सॉरी इंक्रीज करना सेल को, और कैश डिस्काउंट का मतलब होता है कि जल्द से जल्द हम अपना पेमेंट ले लें कस्टमर से, इसलिए कैश डिस्काउंट दिया जाता है। डिस्काउंट रिसीव्ड भी किसी भी फॉर्म में हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट है what is the assumption which is not accounted for in the books. अब वो कौन सी एजम्पशन है या जिसको हम अपनी बुक्स के अंदर रिकॉर्ड नहीं करते हैं। Cash discount, rebate on creditors, trade discount या फिर नन ऑफ these. तो फ्रेंड्स ये भी बेसिक क्वेश्चन है, आपको पता होना चाहिए। हम अपनी बुक के अंदर कभी भी ट्रेड डिस्काउंट को इंक्लूड नहीं करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमारा ट्रेड डिस्काउंट है वो हमारा राइट आंसर हो जाएगा, इसको मेंशन नहीं किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the discount giving for early payment is called. अब वो कौन सा डिस्काउंट है जो कि अर्ली पेमेंट देने के लिए, शीघ्र भुगतान करने के लिए दिया जाता है, तो उसको क्या बोलते हैं। अभी मैंने आपको ऊपर भी समझाया था, trade discount, cash discount, both business and cash discount या फिर नन ऑफ these. तो देखिए इसका यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो होगा option number B, cash discount. Next question है what is called the amount और goods the trader extracts the personal use for in business. अब वो ऐसा कौन सा यहाँ पर व्यक्तिगत यूज के लिए जो माल निकाल रहा है अपने बिजनेस से अपने पर्सनल यूज के लिए, उसको क्या कहा जाता है? द लोन, फाइनेंस, ड्राइंग्स या फिर कैश। तो फ्रेंड्स इसको कहा जाता है कैश। ऑप्शन थ्री यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, choose withdrawal from the following. अब यहाँ पर हमें निम्न में से ये चूज करना है कि विड्रॉल यानी कि आहरण कौन सा है, लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम है या फिर house hold expenditure, income tax या फिर नन ऑफ these. तो फ्रेंड्स यहाँ पर अगर हम बात करें ड्राइंग की, आपको पता होगा ड्राइंग वो एक्सपेंस होता है जो कि हम अपने बिजनेस में से अपने पर्सनल यूज के लिए करते हैं, ये एक लायबिलिटी की तरह यूज किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमें एग्जाम्पल्स दे रखे हैं इनमें से अगर हम बात करें घरेलू व्यय या फिर जीवन बीमा निगम, आयकर, इनमें से कोई भी हमारा ड्राइंग का एग्जाम्पल नहीं है। घरेलू व्यय यानी कि घर में किए गए एक्सपेंस, इसमें ये नहीं आ रहा निकल के कि उसने बिजनेस में से कुछ भी अमाउंट निकाला है, ठीक है। और इनकम टैक्स और जीवन बीमा ये तो उसके बिजनेस के खर्चे हैं, ठीक है। तो ऑप्शन फोर यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the item which is used by the merchant is called. अब ऐसा आइटम जो कि मर्चेंट के द्वारा यूज किया जा रहा है वो क्या कहलाता है? गुड्स, असेट्स, लायबिलिटी या फिर नन ऑफ these. तो फ्रेंड्स अगर हम यहाँ पर इसकी बात करें तो देखिए यहाँ पर गुड्स जो है वो यूज किया जाता है मर्चेंट के द्वारा। जो भी पर्सन अपने बिजनेस में जो भी जिस, जिसका वो बिजनेस कर रहा है उसके पर्पज से वो कोई भी सामान खरीदता है तो वो जिसका बिजनेस करता है वो सामान उसके लिए माल कहलाता है, यानी कि गुड्स कहलाता है। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा।
By what name do you know the information given below the board, यानी कि यहाँ फ्रेंड्स यहाँ पे बोर्ड नहीं आएगा, ट्रायल बैलेंस आएगा। ठीक है, यानी कि ट्रायल बैलेंस में जब ट्रायल बैलेंस पूरा बना होता है उसके नीचे इंफॉर्मेशन में अगर हमारा जो भी एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है वो दी होती हैं तो वो हम किस नाम से जानते हैं, जर्नल, एडजस्टमेंट, लेजर या फिर नन ऑफ दीज। तो फ्रेंड्स ये हमारी कहलाती हैं एडजस्टमेंट। ठीक है, जो ट्रायल बैलेंस के नीचे जो रिमेनिंग इंफॉर्मेशंस होती हैं वो लिखी होती हैं, उनको हम एडजस्टमेंट बोलते हैं, जो कि बाद में हम उनकी एंट्री करते हैं। ठीक है, तो ऑप्शन टू यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is named in accounting the reduction in value of permanent property by its constant use, यानी कि कोई भी जो हमारी स्थायी संपत्ति परमानेंट या फिक्स असेट जो है उसको हम कंटिन्यू यूज कर रहे हैं और उसकी कंटिन्यूशन यूज करने से उसके जो मूल्य है उसमें कमी आ गई है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, इंटरेस्ट, ड्राइंग, डेप्रिसिएशन या फिर none of this. Very simple, उसको बोलते हैं डेप्रिसिएशन। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं, What, uh, by what name do you know the amount withdrawal from the business for personal use by the owner of the business, यानी कि जब कोई बिजनेसमैन अपने बिजनेस से अपने पर्सनल यूज के लिए कोई भी अमाउंट निकालता है तो उसको क्या बोलते हैं, ड्राइंग, इंटरेस्ट, डेप्रिसिएशन या फिर none of this. Right answer option A, drawings, उसको ड्राइंग कहा जाता है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चंस हैं, लेकिन ये चैप्टर वाइज हैं तो इससे आपका रिवीजन हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है, if the closing stock is given inside the trial balance in which account it is accounted for, या यानी कि अगर ट्रायल बैलेंस में, अगर ट्रायल बैलेंस के अंदर हमारा क्लोजिंग स्टॉक दिया होता है तो वो कहाँ पे उसको मेंशन किया जाता है, profit and loss account, trading account, cash account या फिर फाइनल अकाउंट। तो जब हम अंदर की बात कर रहे हैं तो ये हमारा डायरेक्ट मेंशन किया जाएगा फाइनल अकाउंट, यानी कि आर्थिक चिट्ठा, जिसको हम बैलेंस शीट भी फ्रेंड्स लिख लिए। फाइनल अकाउंट तो सभी हो जाएँगे, लेकिन ये स्पेशली बैलेंस शीट में मेंशन किया जाएगा, ये ट्रेडिंग अकाउंट में नहीं आएगा क्योंकि ये बाहर दिया हुआ, ट्रेडिंग अकाउंट के ट्रायल बैलेंस के अंदर दिया हुआ है। ठीक है, नेक्स्ट है, if the amount of depreciation is given inside the trial balance then in which account it is accounted. अगर ट्रायल बैलेंस के अंदर डेप्रिसिएशन का अमाउंट दिया हुआ है तो उसको कहाँ अकाउंट करते हैं या लिखते हैं, trading account, profit and loss account, final account जिसको बैलेंस शीट भी बोलेंगे, या फिर कैश अकाउंट। तो देखिए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा टू। अगर वो अंदर दिया होता है तो उसको हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में शो करते हैं, तो ऑप्शन टू यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है इज़ अ प्रोविज़न, यानी कि क्या प्रोविज़न है, general reserve, special reserve, capital reserve या फिर नन ऑफ दी। इन सब के बारे में आप जानते होंगे जनरल रिजर्व वो होता है जो कि किसी भी, अ, इसका कोई मेन पर्पस नहीं होता, बस इसको क्रिएट कर दिया जाता है, जिस भी तरह की ज़रूरत होती है तो यहाँ से इसको, अ, स्पेंड कर लेते हैं अमाउंट को। स्पेशल रिजर्व किसी पर्टिकुलर, अ, चीज़ के लिए, अ, क्रिएट किया जाता है कि हमें ये चीज़, अ, जैसे कि प्लांट में यूज़ करना है या फिर रिपेयरिंग में यूज़ करना है, किसी पर्टिकुलर पर्पस से, या फिर डिविडेंड देने के लिए यूज़ करना है, ठीक है। कैपिटल रिजर्व कैपिटल से क्रिएट किया जाता है, ठीक है। तो ये सारे रिजर्व्स हैं, तो इसमें प्रोविज़न जो है वो हमारा क्या है, तो प्रोविज़न हमारा स्पेशल रिजर्व कहलाता है। तो ऑप्शन 2 यहाँ पे हमारा राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, if a transaction is omitted from accounting in the journal what is this inaccuracy, यानी कि अगर कोई भी, अ, अकाउंटिंग करने से हमारी गल-, रह गया, यानी कि जर्नल में हम कोई भी एंट्री है जिसको हम रिकॉर्ड नहीं कर पाए हैं, तो वो किस तरह की हमारी गलती कहलाती है। तो देखिए ऑप्शंस में यहाँ है, अ, errors of complete omission, errors in posting, errors of principle या फिर नन ऑफ द अबव। तो देखिए यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा एरर्स ऑफ कंप्लीट ओमिशन, क्योंकि वो पूरी तरह से अभी एंट्री रिकॉर्ड ही नहीं हुई है किसी भी तरह से, तो ये पूरी तरह से छूटी हुई, अ, अ, गलती है हमारी, या फिर हम बोल सकते हैं अशुद्धि है। तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, if the suspense account is written on the debtor side of the board in which account it is authored, यानी कि अगर सस्पेंस अकाउंट में, अ, अ, जो सस्पेंस अकाउंट है वो तलपट के ऋणी पक्ष की ओर लिखा हुआ है, यानी कि हमारा डेबिट, अ, डेबिट साइड में लिखा हुआ है, तो उसका लेखा हम किस खाते में करते हैं, trading account, profit and loss account, asset side in balance sheet या फिर liability side in the balance sheet. तो देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें इसकी, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो होगा यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी, जो कि होगा हमारा आर्थिक चिट्ठे में संपत्ति पक्ष में, यानी कि असेट साइड में लिखेंगे हम बैलेंस शीट के, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, an accuracy that affects two accounts simultaneously is called, यानी कि ऐसी एक्यूरेसी जिसमें दो खातों में, यानी कि, अ, दो अकाउंट में हम, अ, साइमल्टेनियसली उसको रिकॉर्ड करने से हमारी रह गई है, तो क्या कहलाती है, one sided, two sided, three sided error या फिर नन ऑफ दीज। तो देखिए ये नाम से ही आप समझ रहे हैं कितने अकाउंट, टू अकाउंट्स में करने से रह गई है, तो ये हमारी टू साइडेड एरर कहलाती है। तो ऑप्शन 2 यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, an accuracy that affects only one account is called, यानी कि एक अकाउंट से, अ, वो करने से रह गई है हमारी एंट्री, तो उसको क्या बोलते हैं, one sided error, two sided error, three sided error या फिर नन ऑफ दीज। तो देखिए यहाँ पर साफ मेंशन है वन साइड, वन अकाउंट में करने से रह गई है, तो इसको वन साइडेड एरर कहते हैं। तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, which inaccuracy is corrected by suspense account, यानी कि सस्पेंस अकाउंट द्वारा कौन सी अशुद्धि हम ठीक करते हैं? Complete error, two sided error, one sided error या फिर नन ऑफ दीज। तो देखिए, आपको पता है सस्पेंस अकाउंट किस क्यों क्रिएट किया जाता है, पर्पस क्या होता है। देखिए सस्पेंस अकाउंट इसलिए क्रिएट किया जाता है, कई बार हमारा जो ट्रायल बैलेंस है उसका अमाउंट नहीं मिल पाता है, जब हम सारी चेकिंग कर लेते हैं कि हमारा सभी तरह की एंट्रीज हो गई हैं, फिर भी हमारा अमाउंट वो नहीं बैलेंस मिल पाता है डेबिट और क्रेडिट साइड का, तो हम वहाँ पे सस्पेंस अकाउंट डाल के जो भी बैलेंस रिमेनिंग होता है वो वहाँ पे शो कर देते हैं, जिससे कि बाद में अगर हमें कोई एंट्री ऐसी दिखे या फिर कोई भी डॉक्यूमेंट हमारे हाथ लगे जिसमें हम पता चले कि हमें ये एंट्री नहीं की है, तो हम डायरेक्ट उसको उसमें मेंशन कर पाएँ। तो यानी कि ये किस तरह की गलती हो गई, वन साइड की एरर है, तो इसलिए यहाँ पर वन साइड एरर को ठीक किया जाता है। तो ऑप्शन थ्री यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, what is the name of the method of first come first out, यानी कि फर्स्ट कम फर्स्ट आउट जो हमारा मेथड है वो हमारा किस नाम से जाना जाता है? LIFO method, FIFO method, MIFO method या फिर हिफो मेथड। तो देखिए यहाँ पर साफ दिया हुआ है लीफो। लीफो की फुल फॉर्म आपको पता होगी, last in first out, FIFO first in first out, MIFO, HIFO, इस तरह से इनकी सारी फुल फॉर्म्स हैं। तो देखिए यहाँ पे साफ दे रखा है फर्स्ट इन फर्स्ट आउट, यानी कि फर्स्ट इन फर्स्ट आउट क्या हो गया, ऑप्शन टू, जिसको बोलते हैं फीफो मेथड। ठीक है, बहुत सिंपल है ये, आप कर लेंगे। नेक्स्ट है what is the name of the method of last come last first out. Last come first out का मतलब देखिए नाम से डायरेक्ट पता चल रहा है, ये हमारा हो गया लीफो मेथड। ठीक है, नेक्स्ट है at whose risk is the agent selling goods in consignment account, यानी कि कंसाइनमेंट अकाउंट में जो हमारा माल बेचा जाता है वो जोखिम जो है वो किस के ऊपर दिया जाता है, बायर्स के ऊपर, ओनर्स के ऊपर, एजेंट के ऊपर या फिर ऑल अबव। तो ये ओनर्स के ऊपर सारा जोखिम होता है, यानी कि जो भी रिस्क होगा वो ओनर उसको बियर करेगा। तो ऑप्शन टू यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। ये कंसाइनमेंट अकाउंट से क्वेश्चन है, आपने कंसाइनमेंट अकाउंट किए होंगे फ्रेंड्स। नेक्स्ट है what does the agent get from the owners in return for selling the goods, यानी कि एजेंट को मालिक की ओर से जो माल बेचने के प्रतिफल में क्या प्राप्त होता है, प्रॉफिट, लॉस, कमीशन या फिर नन ऑफ दिस। तो फ्रेंड्स कंसाइनमेंट अकाउंट की बात करें तो एजेंट को वहाँ पे मिलता है कमीशन। ऑप्शन थ्री यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है by what name do you know to send goods to agent for sale, यानी कि एजेंट के पास बिक्री के लिए माल भेजना किस नाम से जानते हैं, लेंडर, कंसाइनर, कंसाइनर मैन या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो जब माल भेजता है तो वो पर्सन कहलाता है, हम उसको प्रधान भी बोलते हैं, प्रेषक भी बोलते हैं और प्रेषक कर्ता भी, ये तीनों नाम ही हमारे कंसाइनर के होते हैं। तो ऑप्शन फोर यहाँ पे ऑल अबव राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है the details of sales and expenses of goods are sent by the agent to the owner, by what name do you know that details. यानी कि एजेंट द्वारा माल की बिक्री और ब्यौरे का मालिक के पास वो भेजता है तो वो उस डॉक्यूमेंट को क्या बोलते हैं? Raw invoice, invoice, sales statement या फिर नन ऑफ दीज। तो फ्रेंड्स इसको हम, अ, सेल, अ, डिटेल्स भी बोल सकते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन थ्री राइट आंसर हो जाएगा। इनवॉइस नहीं भेजता है, वो भेजता है सेल स्टेटमेंट, मतलब एक सिर्फ डिटेल्स मेंशन होती हैं उसमें कि मैंने इतना माल इतने रुपए में आप मतलब जो भी कंडीशंस हैं उन, या तो मालिक ने दी होगी तो वो उसके बेसिस पर बस बता देता है कि इस इस तरह से ये इस माल को बेचा गया है, ठीक है। नेक्स्ट है how many parties are mainly in consignment account. अब कंसाइनमेंट अकाउंट जो होता है उसमें कितनी पार्टीज होती हैं? दो, तीन, पाँच या चार। तो कंसाइनमेंट अकाउंट की बात करें तो देखिए यहाँ पर दो पार्टी मेन होती हैं, ऑप्शन टू राइट आंसर है, कंसाइनर और कंसाइनी, ठीक है, दो पार्टी होती हैं। नेक्स्ट है when two or more people make a temporary partnership to do a particular task it is called. यानी कि जब दो या दो से, अ, ज़्यादा लोग मिलकर एक टेम्पररी पार्टनरशिप बनाते हैं तो उसको क्या बोलते हैं? पार्टनरशिप, एजेंसी, जॉइंट वेंचर या फिर ऑल अबव। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप याद रखिए टेम्पररी की बात की जा रही है। अगर सिर्फ पार्टनरशिप होती तब हमारा, अ, आंसर यहाँ पे पार्टनरशिप आ जाता। अ, वो, अ, जब यहाँ पे लिखा होता है when two और more people make a business to do a particular task, तब वहाँ पे पार्टनरशिप आ सकता था। लेकिन यहाँ पे टेम्पररी की बात की गई है तो टेम्पररी जब भी आए तो आप वहाँ पे आंसर करिएगा जॉइंट वेंचर, क्योंकि जॉइंट वेंचर पार्टनरशिप की तरह होता है, बट इसमें क्या होता है टेम्पररी होता है, जबकि पार्टनरशिप में कोई टेम्पररी और परमानेंट नहीं होता है, क्योंकि पार्टनरशिप क्रिएट की जाती है तो वहाँ पे नहीं हमें पता कि हम ये बिजनेस कब तक, अ, चलाएँगे, ठीक है, कब तक ये हमारा कंटिन्यू रहेगा, लेकिन टेम्परेरी हम उसको नहीं बोलेंगे। लेकिन यहाँ पे टेम्परेरी मेंशन है यानी कि ये जॉइंट वेंचर है, ठीक है। नेक्स्ट है what is the minimum number of members in a joint venture. अब जॉइंट वेंचर में मिनिमम नंबर कितने होते हैं ये बताने हैं, दो, पाँच, सात या आठ। तो मिनिमम टाइम, अ, जॉइंट वेंचर की बात की जाए तो मिनिमम दो होते हैं और, अ, मैक्सिमम पाँच, सात जितने भी हो, हो, लेकिन मिनिमम यहाँ पर दो होंगे मेंबर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what act applies to joint venture. अब जॉइंट वेंचर करते हैं तो वहाँ पे कौन सा एक्ट अप्लाई होता है? Partnership act, good sales act, companies act या फिर नो एक्ट। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अगर हम बात करें जॉइंट वेंचर की तो जॉइंट वेंचर के लिए कोई भी एक्ट अप्लाई नहीं होता है, तो ऑप्शन फोर यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, अब देखिए मैक्सिमम नंबर आ गए। What is the maximum number of number of members in a joint venture. अब जॉइंट वेंचर में कितने मैक्सिमम पर्सन या नंबर होने, मेंबर्स होने चाहिए? ऑप्शंस हैं दस, बीस, अ, अनिश्चित यानी कि अनलिमिटेड या फिर पचास। तो राइट आंसर है सी, अनिश्चित यानी कि अनलिमिटेड। जॉइंट वेंचर में कोई लिमिट नहीं है, लेकिन मिनिमम के लिए लिमिट है दो।
नेक्स्ट है जॉइंट वेंचर अकाउंट इज। अब जॉइंट वेंचर जो है वो हमारा किस तरह का अकाउंट है ये बताना है। Nominal account, personal account, real account या फिर नन ऑफ दीज। तो देखिए जॉइंट वेंचर जो अकाउंट होता है वो हमारा नॉमिनल अकाउंट की तरह काम करता है, इसलिए ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है how many grace days are added when taking the due date of bills और प्रोमिसरी नोट, यानी कि बिल और बिलों की देय की तिथि निकालने के लिए अनुग्रह दिवस कितने जोड़े जाते हैं, तीन, दो, पाँच या आठ। तो ये सबको पता होगा, बहुत ही सिंपल है आंसर। जब हम, अ, ग्रेस पीरियड की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे जो हमारा, अ, टाइमिंग होगी वो होगी थ्री डेज, ठीक है। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और किसी भी तरह की कोई भी क्वेरी हो तो प्लीज़ जरूर बताइएगा। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं और भी अच्छी वीडियोस के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।